Tarjuma की फ़ाइल्स को अब गाना एप्लीकेशन और स्पॉटिफाई पर भी सुना जा सकता है। आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। शुक्रिया। Saint Manuel Bueno Shaheed. Unamuno की कहानी। Tarjuma Mariam Zamani. If in this life only we have hope in Christ, we are not of all men most miserable. I Corinthians 19. इलाक़े रेनादा के बिशप ने, जिनके हलके में मेरा प्यारा गांव लियोकरना शामिल है, हमारे डॉन मैनुअल को, बल्कि ज़्यादा सही अल्फाज में Saint Manuel Bueno को कलीसा के औलिया में शामिल करने की रसूमात का आगाज़ कर दिया है। आज इस वक्त मैं चाहती हूँ कि उस इंसान के बारे में जो कुछ मुझे मालूम और याद है उसे यहाँ बतौर एतराफ़ पेश कर दूँ। मैं ऐसा क्यों करना चाहती हूँ ये खुदा बेहतर जानता है, मुझे इसका कोई इल्म नहीं। ये इंसान जिसके बारे में मैं ये सतरें लिख रही हूँ, मेरा सच्चा रूहानी बाप था। उसने मेरे अंदरूनी वजूद को ज़िंदगी बख्शी। वो मेरी रूह का, एंजेला कैरबिलिनो की रूह का बाप था। मेरा दूसरा ज़मीनी बाप जिसका खून मेरी रगों में दौड़ रहा है, उसके बारे में मुझे बहुत कम मालूम है, क्योंकि वो मेरे होश संभालने से पहले ही इस दुनिया से रुखसत हो गया था। मुझे बस इतना मालूम है कि वो इस इलाके में अजनबी था और मेरी माँ से ब्याह करने के बाद यहाँ बस गया था। मेरा बाप अपने साथ कुछ किताबें लेकर आया था, डॉन की होती, कुछ क्लासिकल ड्रामे, चंद एक नावल और कुछ तारीख़ की किताबें। एक पुलंदे में बंधी हुई उन सब किताबों ने, जो इस गांव में नवादिर की हैसियत रखती थीं, मेरे बचपन के ख्वाबों की तश्कील की। माँ ने मुझे मेरे बाप के मशागिल या ख़यालात के बारे में कुछ नहीं बताया। डॉन मैनुअल से मोहब्बत और अकीदत ने, जिसमें गांव के तमाम लोग शरीक थे, मेरी माँ के जहन से उसके शौहर की यादों के सारे नकूश धुंधला दिए थे। डॉन मैनुअल से उसकी मोहब्बत यकीनन पाक और गैर आलूदा थी। हर रात दुआ के वक्त वो अपने शौहर की मगफ़रत के लिए पूरे खुशू व खुज़ू से दुआ करती थी। मुझे डॉन मैनुअल इस तरह याद हैं जैसे ये अभी कल की बात हो, जब मैं अभी रेनादा के कॉन्वेंट स्कूल में दाखिल होने से पहले दस साल की बच्ची थी। उस वक्त डॉन मैनुअल की उम्र कोई सैंतीस साल की रही होगी। दुबला पतला बदन, सीधा तवीलुल कामत, सर उठाकर चलने का अंदाज ऐसा पुरशिको जैसे हमारे गांव का पहाड़ अपनी चोटी को ऊपर उठाए हुए खड़ा है। उनकी आंखों में हमारे गांव की झील की सारी अताह नीलाहट सिमट आई थी। लोगों की नज़रें बेख्तियाराना उनकी तरफ उठ जाती थीं और नज़रों के साथ देखने वालों के दिल भी डॉन मैनुअल की तरफ खींचे जाते थे।
जब वो किसी की तरफ निगाह करते तो यूं मालूम होता जैसे हमारे जिस्म शीशे की तरह शफ़ाफ हो गए हैं और उनकी निगाह हमारे दिलों को देख रही है। हम सब डॉन मैनुअल से मोहब्बत करते थे। ख़ास तौर पर छोटे बच्चे तो उन पर दिलो जान से फ़िदा थे। उनके इर्द गिर्द एक तकद्दुस की महक थी और सारा गांव उस खुशबू के नशे में चूर था। उन्हीं दिनों की बात है कि मेरे भाई लेज़ारो ने, जो अमेरिका में मुकीम था और वहाँ से हमारी आरामदेह ज़िंदगी की कफ़ालत के लिए रुपया भेजता था, मेरी माँ पर जोर डाला कि मुझे कॉन्वेंट स्कूल में दाखिल करा दिया जाए ताकि मैं गांव की फ़िज़ा से निकल कर तालीम हासिल कर सकूं। इस बात के बावजूद कि वो कॉन्वेंट की राहबात से ज़्यादा खुश नहीं था, उसने लिखा, जहाँ तक मेरा ख्याल काम करता है, उस इलाके में गैर दीनी मदरसे खुसूसन लड़कियों के लिए बिल्कुल अनका हैं, लिहाजा जो स्कूल मौजूद है उसी को गनीमत समझना चाहिए। ये अम्र बेहद अहम है कि एंजेला के जहन की तराश खराश हो सके और वो गांव की लड़कियों से अलग और मुख्तलिफ बन सके। लिहाजा मैं स्कूल जाने लगी। पहले मेरा ख्याल था मैं टीचर बनूंगी, लेकिन बाद में पता चल गया कि ये मेरे बस का रोग न था। स्कूल में मेरी जान पहचान शहर की कई लड़कियों से हुई और चंद एक के साथ दोस्ती भी हो गई, लेकिन गांव से मेरा जो ताल्लुक़ था वो हमेशा बाकी रहा। वहाँ का सारा हाल बिला नागा खुतूत और कभी कभार वहाँ से आने वाले मुलाकातियों के ज़रिए मुझे मालूम होता रहता था। हमारे प्रीस्ट की शोहरत, जो अब रोम तक की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करा चुकी थी, रफ्ता रफ्ता मदरसे तक भी पहुंच गई थी। कॉन्वेंट की राहबात कुरेद कुरेद कर उनके बारे में इस्तफसारात करती। बचपन ही से मेरा जहन हमेशा तरह तरह के ख़यालात और शुकूक से भरा हुआ था। मुमकिन है इसका बायस उन ढेर सारी किताबों का मुताला हो जो मेरे बाप ने रख छोड़ी थी। स्कूल पहुंचकर उन ख़यालात में और तरक्की हुई। उसमें मेरी एक हमजमात लड़की की दोस्ती का भी बहुत हाथ था। उस लड़की को न जाने क्यों मुझसे लगाव पैदा हो गया था। कभी वो कहती कि हम दोनों इसी कॉन्वेंट की खानकाह में दाखिल होकर ताउम्र राहबात बनी रहने का अहद करें और इस अहद पर अपने खून से दस्तखत कर दें, और कभी आंखें नीम बंद किए ख्वाबनाक अंदाज में महबूबों और अज़दवाजी ज़िंदगी के रूमानी तजर्बों की बातें करती। स्कूल से निकलने के बाद फिर मुझे उसकी खबर नहीं मिली। पता नहीं वो कहाँ है, जिंदा है या मर गई। हालांकि स्कूल के ज़माने में जब कभी मैं डॉन मैनुअल का नाम लेती या माँ के खुतूत जो डॉन मैनुअल के जिक्र से भरे हुए होते थे उसे बताती तो वो वारफ्ता हो जाती थी और मुझे कस्में देती थी कि जब मैं गांव वापस जाऊं तो मुझे वहां से डॉन मैनुअल के बारे में लंबे लंबे ख़त लिखकर एक एक बात बतानी होगी। मैंने स्कूल में तकरीबन पाँच साल गुजारे। अब सोचती हूँ तो ऐसा लगता है जैसे वो दौर एक सुबह दम देखा हुआ ख्वाब था जो यादों के दूर उफ्तादा उफ़ुक में खो गया। मैं पंद्रह साल की उम्र में गांव लौट आई। गांव जिसका दूसरा नाम अब डॉन मैनुअल था। डॉन मैनुअल, गहरी नीली झील, फलक बोस पहाड़, मैं डॉन मैनुअल को देखने और जानने की तमन्ना लिए हुए आई थी। मैं अपने आप को उनकी रहनुमाई में दे देना चाहती थी ताकि वो मेरी ज़िंदगी को उसकी मंजिल का रास्ता बता सकें। लोगों का कहना था कि डॉन मैनुअल ने राहिबों के दारुल उलूम में दाखिला दरअसल इस वजह से लिया था क्योंकि उनके कंधों पर अपनी एक बेवा बहन के बच्चों की कफालत का बोझ आ पड़ा था। दारुल उलूम में उन्होंने अपनी सलाहियतों और तब्बाई की बिना पर बड़ा नाम पैदा किया। कलीसा में उनके लिए एक शानदार मुस्तकबिल चश्म बराह था, लेकिन उन्होंने हर पेशकश को सिर्फ़ इसलिए रद्द कर दिया कि वो ल्योकरना को छोड़कर कहीं और रहना नहीं चाहते थे। ल्योकरना में उस दूर उफ्तादा गाँव में जो झील और झील की सतह पर झलकने वाले पहाड़ों के दरमियान एक कड़ी की हैसियत से वाक़ हुआ था, डॉन मैनुअल अपनी सारी ज़िंदगी गुजार देना चाहते थे। और उस गलाबान को अपनी भेड़ों से कितनी मोहब्बत थी, टूटते ताल्लुकात को जोड़ना, उजड़े घरों को बसाना, बगावत पर कमर बस्ता नौ उम्र और नासमझ जवानियों की फहमाइश, बच्चों से माँ बाप की इताअत कराना और वालिदैन से बच्चों के जायज़ मुतालबात पूरे कराना। और सबसे बढ़कर मुसीबत ज़दों की तालीफ़ कल्ब और मरने वालों के नज़ा के लम्हात को आसान बनाना और उनकी रूहों के लिए दुआ करना। इन्हीं कामों में डॉन मैनुअल की ज़िंदगी बसर हुई। इस किस्म के वाक़यात कई थे। मुझे यहाँ बूढ़े राबोना की बदनसीब बेटी का वाक़या याद आ रहा है, जो शहर को भाग गई थी। जब वो लुट लुटाकर एक अदद नाजायज़ बच्चे को गोद में लिए लौटी तो डॉन मैनुअल ने उस वक्त तक चैन नहीं लिया, जब तक कि उन्होंने उसके पिछले आशिक पैरोटे को उससे शादी करने और उस बच्चे को अपनाने पर आमादा नहीं कर लिया। पैरोटे ने पहले तो काफ़ी एहतजाज किया कि किसी और का बार वो क्यों उठाए, जबकि नाजायज़ बच्चे की उस पर कोई ज़िम्मेदारी नहीं आयद होती। इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है, पैरोटे ने कहा। लेकिन ये किसे मालूम है पैरोटे? डॉन मैनुअल ने कहा। इसकी खबर किसको है? फिर ये बेगुनाही साबित करने और इल्ज़ाम देने का मामला नहीं है, ये तो इन बातों से बहुत आगे की चीज़ है। और आज रोगी और मफलूज पैरोटे के बुढ़ापे का सहारा वही है जो उसका बेटा नहीं था, लेकिन जिसे उसने डॉन मैनुअल की वजह से अपनाया था। गाँव में दस्तूर था कि वस्त बहार की शब को, जो साल की मुख्तसर तरीन रात होती है, गाँव की सारी बुढ़ियाएँ और काफ़ी तादाद में बूढ़े मर्द, जो ज़्यादातर हिस्टेरिया और मिर्गी के मरीज़ थे, लेकिन इस वहम में मुब्तला थे कि उन पर जादू का असर या भूत प्रेत का साया है, झील के गिर्द इकट्ठा होते। डॉन मैनुअल ने उन लोगों की तकलीफ़ें दूर करने और इम्कानी हद तक उन्हें अपनी बीमारियों से निजात दिलाने के लिए झील के मुनज़्ज़ा आब शिफा की जगह खुद ले ली। उनकी मौजूदगी का असर, लोगों की उनसे अकीदत, सबसे बढ़कर उनके अल्फाज की नाकाबिल बयान ताकत और उनकी आवाज़ का सहर ऐसा था कि बेशुमार मरीज़ हैरत अंगेज़ तौर पर शिफायाब होकर वापस जाते थे।
इस तरह डॉन मैनुअल की शोहरत बढ़ती गई और करीबो दूर के मकामात से सारे मरीज़ और रोगी झील की तरफ खींच कर आने लगे। एक बार एक औरत अपने इकलौते लड़के को लेकर आई और इल्तिजा करने लगी कि वो उसे अपनी करामत से बचा लें। डॉन मैनुअल के होठों पर एक उदास मुस्कुराहट फैल गई। मुझे बिशप ने करामतें दिखाने की इजाज़त नहीं दी है, उन्होंने उसे जवाब दिया। उन्हें इस बात का ख़ास ख्याल था कि लोग साफ सुथरे रहा करें। साल नौ के मौके पर जब लोग उन्हें तहनीत देने आते तो उनका इसरार होता कि वो नए लिबास में हों और जिन लोगों में इसकी इस्तिताअत नहीं होती उन्हें वो एक तरफ से कपड़े तकसीम करते। उनका बर्ताव हर एक के साथ यकसा तौर पर शफ़क़त आमेज़ था। वो अपने बर्ताव में अगर तखसीस बरतते भी थे तो उन्हीं लोगों के साथ जो ज़्यादा दुखी या ज़्यादा सरकश मालूम होते थे। गांव में एक पागल रहता था। सारा गांव उसे बेवकूफ़ बिलासिलो के नाम से पुकारता था, लेकिन उस पागल के साथ वो बेहद नरमी और मुलायमत से पेश आते थे। उसे उन्होंने ऐसी बातें सिखा दी जिनका सीखना उस पागल के लिए एक मुआजिज़े से कम न था। पागल बिलासिलो जब एक बंदर की तरह डॉन मैनुअल की नकल करता तो ऐसा मालूम होता जैसे उस पागल के दिमाग के कोने खुदरों में अक्ल शऊर की दबी हुई दो चार खाकिस्तर पोश चिंगारियां भड़क कर शोला बन गई हैं। डॉन मैनुअल की आवाज़ उनका सबसे बड़ा एजाज थी। उनकी आवाज़ का सहर आंखों को अश्कबार कर देता था और सुनने वालों के दिलों में एक तलातुम बरपा हो जाता था। उनकी आवाज़ इबादतगाह के सक़फ़ बाम को चीर कर झील और दामन कोह की हवाओं में शामिल हो जाती। गुड फ्राइडे के दिन वाज के दौरान में जब उन्होंने चिल्ला कर कहा, यार अब तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, तो मजमे पर इस तरह लर्जा तारी हो गया जैसे बर्फानी बाद शिमाल झील की सतह पर इर्तियाश पैदा कर दे। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे ये फरियाद खुद हमारे आका की ज़बान से निकल रही हो, जैसे ये आवाज़ उस कदीम सलीब से आ रही हो जिसके कदमों में पुश्त हा पुश्त की माओं ने अपने अपने दुखों की भेंट दी थी। डॉन मैनुअल की माँ जो इस मौके पर मौजूद थीं, इस फरियाद को सुनकर अपने आप पर काबू न रख सकीं और उनकी ज़बान से बेइख्तियार मेरे बेटे की चीख निकल गई। पूरे चर्च में कोई आंख न थी जो नम न हुई हो। यूं मालूम होता था जैसे यह ममता की पुकार माँ मरियम के नीम व होठों से निकली हो। उस दिन के बाद पागल बिलासिलो का ये मामूल हो गया कि जब भी सड़क पर से गुजरता तो एक जिगर खराश आवाज़ में सदाए बाजगश्त की तरह दोहराता, यार अब तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। उसकी आवाज़ सुनकर लोग आबदीदा हो जाते। वो अपनी कामयाब नकल पर मसरूर हो जाता। डॉन मैनुअल की मौजूदगी में कोई शख्स झूठ नहीं बोल सकता था। एक बार पास के गांव में चोरी की ज़बरदस्त वारदात हो गई तो एक बरखुद गलत आदमी ने जो डॉन मैनुअल के मर्तबे से नावाकिफ था उन्हें बुला भेजा और कहा कि वो मुलजिम की ज़बान से एतराफ़ जुर्म कराएं। डॉन मैनुअल ने जवाब दिया, जनाब, मैं किसी शख्स की ज़बान से ऐसी बात नहीं निकलवाता जो उसे मौत के मुंह में पहुंचा दे। ये खुदा और बंदे का मामला है, इंसानी इंसाफ मेरा काम नहीं है। हमारे आका का हुक्म है दूसरों का एहतसाब ना करो ताकि तुम्हारा एहतसाब ना किया जाए। लेकिन फादर मेरे मुताल्लिक़ मैं जानता हूँ, डॉन मैनुअल ने कहा।
आप सीजर का हक सीजर को दे दीजिए और मैं जो खुदा का हक है वो खुदा को दे दूंगा। जब वो चलने लगे तो उन्होंने मुश्तबा शख्स पर एक गहरी नज़र डाली और कहा, इसका इत्मीनान कर लो कि खुदा ने तुम्हें माफ़ कर दिया है, क्योंकि बिल आखिर यही चीज़ अहम ठहरती है। सारा गांव बड़ी पाबंदी के साथ मास में हाज़िरी देता, और कुछ नहीं तो कम अज़ कम इसलिए कि डॉन मैनुअल को देखा और सुना जा सके। इबादत कराते वक्त उनकी शख्सियत और ही हो जाती और चेहरा ज़ियाबार हो जाता। उन्होंने इबादत का अलग ही तरीक़ा बना रखा था। सब मर्दो ज़न और पीरो जवान एक लय में हम आहंग होकर गाते। ईमान रखता हूँ मैं खुदावंद खुदा पर, जो आसमानी बाप है और रब्ब अर्ज़ समा है। ये कोरस नहीं होता था, बल्कि एक वाहिद और मुत्तहिद आवाज़ होती थी, जिसमें सारी आवाज़ें हम आहंग होकर एक ऐसे फलक बोस कोहे गरा में बदल जाती थी, जिसकी चोटी कभी कभी बादलों में गुम हो जाती है। और जब गाते हुए उस हिस्से पर पहुंचते, ईमान रखता हूँ मैं हशर नश्र पर, इस दुनिया के बाद आने वाली ज़िंदगी की अबदीयत पर, तो ऐसा मालूम होता जैसे डॉन मैनुअल की आवाज़ झील में सारे गांव वालों की आवाज़ में खो गई है। और वाक़या यह था कि वो खामोश हो जाते थे और मेरे कानों में उस शहर की घंटियां बजने लगती जिसके बारे में मशहूर था कि तहसील की तह में मदफून है। वो घंटियां जिनके बारे में कहा जाता था कि वुस्त बहार की शब में भी सुनाई देती हैं। यह हमारे गांव की रूहानी झील में मदफून शहर की घंटियां थीं। मुझे अपने बिछड़े हुओं की आवाज़ें सुनाई देती जो हमारे दरमियान औलिया की शक्ल में दोबारा जिंदा किए गए थे। बहुत दिनों के बाद जब सेंट मैनुअल का राज मुझ पर आश्कार हुआ तो मैंने यूं महसूस किया जैसे कोई मीर काफिला सहरा को अबूर करते हुए मंजिल के सामने पहुंचकर दम तोड़ दे और अहले कारवां उसे अपने कंधों पर उठा लें ताकि उसके बेजान जिस्म को अर्ज़ मऊदा के सुपुर्द कर दें। गांव के बेशतर लोग अपने आखिरी वक्त में उनका हाथ थामे हुए जान देना चाहते थे। गोया ये हाथ उन डूबने वालों के लिए मुतलातिम समुंदर में आहनी लंगर था। डॉन मैनुअल ने कभी बिदतियों, आज़ाद ख़यालों या बेअकीदा लोगों को डांटा फटकारा नहीं, और इसकी ज़रूरत भी नहीं थी क्योंकि गांव में ऐसे लोग थे ही कहाँ। डॉन मैनुअल की ज़िंदगी फ़िक्र व मुराक़बे की नहीं बल्कि अमली सरगर्मी की ज़िंदगी थी। वो हर मुमकिन तरीके से बेकारी से बचना चाहते थे। वो मुझसे कहते, क्या किया जा सकता है कि बजाय क्या हो गया पर गौर करना बेकार है। जो हो चुका उसकी तलाफ़ी की कोशिश को छोड़कर उस पर अफसोस करते रहना गलत बात है। अमल अमल ही सब कुछ है। डॉन मैनुअल बेकारी और तन्हाई से हमेशा गुरेज़ां रहे और मुझे यूं महसूस होता था जैसे कोई ख्याल, कोई मसला उनके लिए अजियत का सबब बना हुआ है। यही वजह थी कि वो हमेशा ख़ुद को मसरूफ़ रखते थे और अक्सर उनकी मसरूफ़ियतें ख़ुद साख्ता होती थीं। लिखने का शगल वो बहुत कम करते थे और यही वजह है कि उन्होंने कोई कलमी सरमाया नहीं छोड़ा। वैसे वो सारी उम्र दूसरों के लिए, ख़ास तौर पर उन माओं के लिए जिनके बच्चे परदेस में हुआ करते थे, ख़ुतूत लिखते रहे।
गाँव के कामों में उन्हें जिस्मानी मेहनत और मशक्क़त से कभी उज़्र न था। फसल कटती तो धान कूटने और फटकने के लिए पहुंच जाते और काम के साथ साथ दूसरे काम करने वालों से मुफीद और दिल बहलाने की बातें करते रहते। कभी कोई मजदूर बीमार हो जाता तो उसकी जगह खुद काम कराते। एक दिन उन्हें रास्ते में सर्दी से ठिठुरता हुआ एक नौ उम्र लड़का मिला, जिसे उसके बाप ने दूर जंगल में भटकी हुई गाय पकड़कर लाने के लिए भेजा था। तुम घर जाओ, उन्होंने लड़के से कहा, और आग तापो। अपने बाप से कहना उनकी गाय मैं ढूंढ लाऊंगा। और जब वो गाय को रस्सी से पकड़े हुए वापस लौट रहे थे तो रास्ते में लड़के का बाप खिजालत में डूबा हुआ उनकी तलाश में आ रहा था। जाड़ों में वो गरीबों के लिए लकड़ी काट कर लाते। गांव का बूढ़ा बलूत, जिसके साय में उनका बचपन गुजरा था, गिर पड़ा तो वो उसका तना घर ले गए और उसके छह तख्ते काट कर अपने पलंग की पायंती में रख छोड़े और बाकी मांदा हिस्सा गरीबों के लिए खुद काटा और बच्चों के लिए उसके खिलौने बनाए। गांव के डॉक्टर के हमराह मरीजों को देखने जाना उनका मामूल था। वो अपना नुस्खा देता और ये अपना मशवरा भी उसमें शामिल कर देते। गांव में कहावत मशहूर थी कि बच्चे जन्नत में फरिश्ते बनने के लिए मरते हैं। डॉन मैनुअल किसी को यह कहते हुए सुनते तो बहुत बुरा मानते थे। वो इसे कुफ्र बकने का मुतरादिफ समझते। कोई बच्चा मर जाता तो उन्हें बहुत दुख होता था। एक बार उन्होंने मुझसे कहा था, मुर्दा बच्चे की पैदाइश या पैदाइश के दौरान बच्चे का मर जाना और ख़ुदकुशी, ये सब मेरे लिए दिल दहला देने वाले इसरार हैं। एक बार जब एक आदमी ने खुदकुशी कर ली तो उसके बाप ने, जो बाहर के गांव का रहने वाला था, डॉन मैनुअल के चर्च के वक्फ शुदा अहाते में अपने बेटे को दफनाने की इजाज़त मांगी। उन्होंने उसे फ़ौरन इजाज़त दे दी और कहा, तुम यकीनन अपने लड़के को यहाँ दफना सकते हो, मुझे इसमें कोई शक नहीं है। उसने अपने आखिरी सांस के वक्त ज़रूर तोबा कर ली है। अक्सर वो मदरसे की तरफ जा निकलते और बच्चों को पढ़ाने में खुद भी टीचरों के साथ शरीक हो जाते। दरअसल वो खलवत और बेकारी से दूर भागते थे। कभी नौजवानों और बच्चों के साथ वक्त गुजारी के लिए वो खेल तमाशों में शरीक हो जाते। कितनी ही बार उन्होंने ढोलक बजाने की जिम्मेदारी इसलिए कबूल कर ली कि सारे नौजवान और दोशीज़ाएं रक्स में शरीक हो सकें। कोई दूसरा शख्स ढोलक बजाता हुआ खासा मज़हका खेज़ मालूम होता, लेकिन उनके हाथों में ये काम भी एक तरह के तकद्दुस का हामिल बन जाता और एक मजहबी फरीज़े की अदायगी मालूम होने लगता। लोगों के लिए वो कहते, सबसे ज़रूरी बात यह है कि वो खुश खुर्रम रहें, ज़िंदा रहने की मुसर्रत को महसूस करें। ज़िंदा रहने की मुसर्रत और उमंग बुनियादी चीज़ है। किसी को भी खुदा के मुकर्रर करदा वक्त से पहले मौत की ख्वाहिश नहीं करनी चाहिए। लेकिन मैं ज़िंदा रहना नहीं चाहती, एक नौ उम्र बेवा ने कहा। मैं अपने शौहर के पास पहुंच जाना चाहती हूँ। नहीं, डॉन मैनुअल ने कहा, तुम यहीं रहकर अपने शौहर की रूह के लिए सुकून की दुआ मांगो।
एक बार शादी की एक महफिल में उन्होंने कहा, मेरे बस में होता तो मैं इस झील के सारे पानी को शराब में बदल देता। ऐसी शराब जो सिर्फ एहतजाज़ बहजत पैदा करे मगर नशा न लाए। एक बार गांव में एक मफलूकुल हाल बाजीगर अपनी टोली के साथ आया हुआ था। यह टोली उसकी बीमार और हामिला बीवी और तीन बच्चों पर मुश्तमिल थी जो तमाशा बनाने में उसकी मदद करते थे। वो खुद मसखरे का स्वांग भरता था। एक दिन वो चौपाल में अपना खेल बता रहा था और न सिर्फ छोटे बल्कि बड़ी उम्र के लोग भी हंसी के मारे बेहाल हो रहे थे। ऐन उसी वक्त उसकी बीवी की तबीयत बिगड़ गई और उसे अपने शौहर को तमाशा बताते हुए छोड़कर उठ जाना पड़ा। बच्चों के कहकहे और मसखरे की मुस्तरब निगाहें उसका ताक़ुब कर रही थीं। थोड़ी देर के बाद डॉन मैनुअल सराय के अस्तबल में पहुंच गए, जहां मसखरे की बीवी अपनी आखिरी सांसें ले रही थी। वो उसके आखिरी लम्हात को आसान बनाने और उसे सुकून देने की कोशिश करते रहे। तमाशा ख़त्म होने के बाद जब मसखरे को इस हादसे की खबर मिली तो उसके साथ तमाशबीनों का सारा मजमा सराय की तरफ मुड़ गया। अस्तबल में डॉन मैनुअल मुर्दा औरत के सिरहाने बैठे हुए थे। मसखरे की आंखों से आंसू बह रहे थे और उसने डॉन मैनुअल के हाथों को चूमते हुए गुलूगीर आवाज में कहा, फादर, तुम सचमुच के वली हो। डॉन मैनुअल ने आहिस्तगी से अपना हाथ उसके हाथों से छुड़ा लिया और तमाश बीनों की तरफ मुड़ते हुए कहा, नहीं मेरे दोस्त, वली तो तुम हो। मैंने तुम्हें अपना खेल बताते हुए देखा है और मैं जानता हूँ तुम ये खेल सिर्फ अपने बच्चों को रोज़ी मुहैया करने के लिए नहीं बल्कि दूसरों के बच्चों में मुसर्रत बांटने के लिए खेलते हो। तुम्हारी बीवी मेरे सामने आखिरत के सफ़र पर उस वक्त रवाना हुई जब तुम अपना काम कर रहे थे और दूसरों को खुशी दे रहे थे। यकीन रखो, तुम्हारे बच्चों की माँ अपने खालिक़ हकीकी के साया रहमत में आसूदा है और एक दिन तुम उससे जा मिलोगे और जन्नत के फरिश्तों को अपना खेल दिखाकर उनसे हंसी और कहकहों की दाद वसूल करोगे। सारा मजमा रिक्कत ज़दा हो गया और हर एक की आंखों से आंसू बह रहे थे, लेकिन इस रोने में दुख के साथ साथ एक ऐसी तमानियत का उंसुर भी शामिल था जो गम पर मुहित हो जाता है। बहुत दिनों के बाद इस वाक़े की याद ने मुझे एहसास दिलाया कि डॉन मैनुअल की मुस्तकिल खुशमिजाजी और शगुफ्तगी दरअसल एक ज़ाहिरी दुनियावी नकाब थी जिसके पीछे डॉन मैनुअल ने एक बेकरा और अबदी उदासी को दूसरों की नज़रों से छुपा रखा था। हर आन की मसरूफियत, हर एक के काम में शिरकत, ऐसा मालूम होता था डॉन मैनुअल तन्हाई ज़ात से फ़रार ढूंढना चाहते थे। मुझे तन्हाई से खौफ आता है, वो बार बार कहते, लेकिन इसके बावजूद वो कुछ कुछ दिनों के वक्फे से तन्हा निकल पड़ते और झील का चक्कर काट कर कदीम कलीसा के उन खंडरात की तरफ जाते जहाँ उन दीनदार सतरूनी राहिबों के जिस्म आसूदा खाक हैं, जिन्हें तारीख ने फरामोशी के अंधे गारों में दफन कर दिया है। एक राहिब जो फादर कैप्टन के नाम से मशहूर था, उसका हुजरा भी उन खंडरात में था। लोगों का कहना था कि फादर कैप्टन नफ्स कुशी के लिए अपने आप को कोड़े मारता था और ऐसी अजियतें उठाता था कि उसके खून के छींटे अब तक हुजरे की दीवारों पर मौजूद हैं। यहाँ पहुंचकर डॉन मैनुअल का जहन क्या सोचता होगा? एक बार मैंने उनसे पूछा था कि वो राहिब क्यों नहीं बन गए। इसलिए नहीं कि मुझे अपनी बेवा बहन और बच्चों का ख्याल था, उन्होंने कहा। उनकी देखभाल की ज़िम्मेदारी मेरी नहीं, खुदा की थी। लेकिन जो चीज़ मेरे राहिब बनने में माने थी, वो मेरी तबीयत थी। रही खानकाह में शामिल होने की बात तो ये गाँव ल्योकरना ही मेरी खानकाह है। मैं तन्हा ज़िंदा रहने और तन्हा मरने के लिए नहीं बना हूँ। मुझे अपने गाँव के लिए ज़िंदा रहना और अपने गाँव के लिए मरना है। अगर मैं अपने लोगों की रूहों को बचा ना सकूँ तो फिर अपनी रूह को किस तरह बचा सकूँगा? लेकिन ऐसे राहिब भी तो गुजरे हैं जिन्होंने उजलत गजीनी के बावजूद लोगों को रास्ता दिखाया है। ये सच है। उन्होंने जवाब दिया, खुदा ने उन लोगों को तन्हाई का बोझ उठाने की ताकत इनायत की थी। मैं इससे महरूम हूँ, लेकिन मुझे इसकी शिकायत नहीं है। मैं अपनी रूह की निजात की खातिर अपने रेवड़ को नहीं छोड़ सकता। खुदा ने मुझे ऐसी सरिश्त दी है कि मैं तन्हाई और बादिया नशीनी की तरगीबात का मुकाबला नहीं कर सकता। वजूद की सलीब का बारे गरा अकेला दूसरों की मदद के बगैर नहीं उठा सकता। ये यादें जिन पर मेरा ईमान कायम है, इनके पेश करने में मेरी कोशिश यही रही कि डॉन मैनुअल को बई नहीं उसी तरह पेश करूँ जिस तरह मैंने उन्हें एक सोलह साल लड़की की हैसियत से उस वक्त देखा था जब मैं रेनादा के कॉन्वेंट स्कूल से अपने गाँव ल्योकरना को वापस आई थी। ल्योकरना जो डॉन मैनुअल की खानकाह था और मैं उस खानकाह के अमीर के आगे दो जानू बैठी हुई थी। जैसे ही मुझ पर उनकी नज़र पड़ी, उन्होंने गर्म जोशी से कहा, आह खाह, ये तो हमारे समूना की लड़की है। अब तो काफ़ी बड़ी हो गई हो। सुना है, अब तुम पियानो बजाती हो, फ्रेंच बोलती हो और खुदा जाने क्या सीख आई हो। अच्छा है, अब हमारे गाँव में जल्द ही एक नया घर बसेगा। और हाँ, तुम्हारा भाई लेजारू कब लौट रहा है? वो अभी नई दुनिया में ही है ना? हाँ मुकद्दस फादर, वो अभी अमेरिका में ही है, मैंने आहिस्ता से जवाब दिया। नई दुनिया और हम पुरानी दुनिया के बासी। तुम उसे ख़त लिखो तो मेरी तरफ़ से पूछना, वो नई दुनिया से इस पुरानी दुनिया के लिए चीज़ें लेकर कब लौटेगा। ये भी बताना कि यहाँ की झील और पहाड़ अभी वैसे ही हैं जैसे वो उन्हें जाते वक्त छोड़ गया था। जब मैं पहली बार उनके पास कन्फेशन के लिए पहुँची तो इतनी बदहवास थी कि मुँह से एक लफ्ज़ नहीं निकल रहा था और मैं सिसकियाँ लेते हुए एतराफ़ व निदामत से फारिग हुई। उन्होंने मुझे गौर से देखते हुए कहा, क्या बात है मेरी छोटी सी भेड़, तुम इतनी हिरासा क्यों हो? मैं जानता हूँ तुम्हारी ये बदहवासी ना तो गुनाह का बार है और ना खुदा का खौफ, बल्कि तुम मुझसे खौफजदा हो रही हो। है ना यही बात? मैं फूट फूट कर रो पड़ी। लेकिन ये लोग तुम्हें मेरे बारे में क्या बताते रहे हैं? न जाने तुम कैसी ऊट पटांग कहानियां सुनती रही हो। क्या ये तुम्हारी माँ का कारनामा है? लो, अब चुप हो जाओ और समझो तुम अपने भाई से बात कर रही हो। इन बातों से मेरी हिम्मत बंधी और मैंने दिल खोलकर उन्हें अपने मशागिल, शकूक और मायूसियों के बारे में सब कुछ बता दिया। ओहो, ये सब खुराफात तुमने कहाँ पढ़ी है? ऐसी चीज़ों का ज़्यादा मुताला ना करो। सेंट थेरेसिया भी नहीं। हाँ, अगर खुश वक्ती के लिए पढ़ना है तो बर्टोल्डो पढ़ा करो, तुम्हारे वालिद पढ़ा करते थे। उस वली सिफत आदमी के पास से मैं अपने पहले एतराफ़ के बाद लौटी तो मेरा दिल सुकून और तमानियत से लबरेज था। अव्वल अव्वल मेरे दिल में जो एक खौफ का जज्बा था, हाँ वो एहतराम से ज़्यादा खौफ था, अब एक हमदर्दी के जज्बे में ढल गया था। उस वक्त मैं एक नौ उम्र लड़की थी जिसे बच्ची कहा जा सकता था, लेकिन मैं औरत बनने की सरहद पर पहुंच चुकी थी और मेरे अंदर ममता की लहरें उठ रही थीं। और उस दिन एतराफ़ के दौरान में उस मुक़द्दस हस्ती के सामने बैठे हुए मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मैं उनकी नर्म और हलीम आवाज़ के ज़ेरो बम में उनका अनकहा एतराफ़ सुन रही हूँ। और मुझे याद आया उन्होंने किस तरह यसू मसीह के अल्फाज दोहराए थे, या रब, या रब, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? और किस तरह उनकी माँ बेख्तियार होकर पुकार उठी थी, मेरे बेटे। मैं अब भी वो दिलदोज़ आवाज़ सुन रही थी जिसने इबादत गाह के सुकूत को शक कर दिया था, और मैंने उन्हें तस्कीन देने के लिए दोबारा उनके साथ एतराफ़ किया। एक बार जब एतराफ़ गाह यानी कन्फेशनल में मैं उनके सामने अपनी तशकीक का इजहार कर रही थी तो उन्होंने कहा, तुम्हारे सवालात के जवाब दीनी सवाल जवाब नामे कैटेकिज़्म में मौजूद हैं। ये सवालात मुझसे मत करो क्योंकि मैं इनसे बेखबर हूँ। कलीसा के उलमाए दीन से रुजू करो, वो तुम्हारा इत्मीनान कर देंगे। लेकिन डॉन मैनुअल, यहाँ के आलिम तो तुम ही हो, मैंने कहा। मैं और आलिम पागल हो गई हो मेरी नन्ही लड़की, मैं तो एक छोटे से गांव का बेचारा प्रीस्ट हूँ और तुम जानती हो ये शकूक तुम्हारे कान में कौन फूंक जाता है, ये जाल कौन बिछाता है, शैतान, समझी? मैंने अपनी पूरी हिम्मत जमा करके बेधड़क पूछ डाला, और अगर शैतान आपके कान में भी ये वसवसे फूके तो आप क्या करेंगे? मेरे कानों में? कौन, शैतान? नहीं मेरी बच्ची, मेरे और उसके दरमियान बिल्कुल जान पहचान नहीं है, हम एक दूसरे से नावाकिफ हैं, उन्होंने कहा। लेकिन बफर्ज मुहाल वो अगर ऐसा करे तो? मैं बजिद थी। तो मैं उसकी बात पर कान नहीं धरूंगा, बस आज के लिए इतना काफ़ी है। अब हमें चलना चाहिए क्योंकि कुछ मरीज़ मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। मैं ये सोचती हुई वापस हुई कि डॉन मैनुअल तो शैतान को भगाने के लिए मशहूर हैं, फिर ये कैसी अजीब बात है कि वो खुद शैतान के वजूद के कायल नहीं।
रास्ते में मेरी मुठभेड़ पागल बिलासिलों से हुई, जो अमूमन चर्च के पास ही मंडलाता रहता था। मुझे देखते ही वो अपने कमाल का मुजाहरा करने लगा और बार बार जिगर खराश आवाज़ में पुकारने लगा, यारब यारब तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? उसके नारों ने मुझ पर ऐसी कैफियत तारी कर दी कि घर पहुंचकर मैं अपने कमरे में बंद हो गई और उस वक्त तक रोती रही जब तक माँ ने आकर दरवाज़ा नहीं खटखटाया। माँ ने मेरी हालत देखकर कहा, एंजेलिना, तुम्हारे कन्फेशन से मुझे यूँ लगता है तुम खानकाह की तबलीगी रुकन बनकर रहोगी। फ़िक्र ना करो माँ, मैंने जवाब दिया। इसी गाँव में मेरे करने के बहुत काम हैं और यही गाँव मेरी खानकाह है। हाँ अपनी शादी तक तुम इन सब कामों में लगी रह सकती हो। मैं शादी के बारे में नहीं सोच रही हूँ, मैंने जवाब दिया। एक और मौके पर जब मैं डॉन मैनुअल से मिली तो मैंने उनकी आँखों में देखते हुए पूछा, डॉन मैनुअल, क्या जहन्नम का वाकई कोई वजूद है? पूरे सुकून के साथ डॉन मैनुअल ने जवाब दिया, तुम्हारे लिए मेरी बच्ची नहीं, तुम्हारे लिए नहीं है। और दूसरों के लिए? मैंने पूछा, तुम्हें उससे क्या, जब तुम खुद वहाँ नहीं जाओगी? डॉन मैनुअल ने कहा, लेकिन मुझे दूसरों की परवाह है, आप मुझे जवाब दीजिए। मैंने कहा, जन्नत पर यकीन रखो, वो जन्नत जो हम देख सकते हैं, वो देखो। उन्होंने पहाड़ की चोटी की तरफ़ ऊपर इशारा किया और फिर नीचे झील की तरफ़, जिसमें पहाड़ का अक्स लहरों पर लरज रहा था। लेकिन दोज़ख पर यकीन रखना भी उतना ही ज़रूरी है जितना जन्नत पर, मैंने कहा। हाँ, रोमन कैथोलिक चर्च के तमाम अहकाम व फरामीन पर दिल से यकीन रखो और ये काफ़ी है, उन्होंने जवाब दिया। मुझे उनकी झील की मानिंद नीली आँखों में एक बेकरा उदासी नज़र आई। दिन ख्वाब की तरह गुजरते गए। डॉन मैनुअल की शख्सियत का नक्श आहिस्ता आहिस्ता लाशऊरी तौर पर मेरे अंदर मुर्तसिम होता गया। लाशऊरी तौर पर इसलिए कह रही हूँ कि यह आदमी आम ज़िंदगी में घुल मिलकर इस तरह रोज़मर्रा के मामूलात में शामिल हो गया था जैसे खाने से पहले दुआ मांगी जाती है। मैं हर एक काम में उनका हाथ बटाने लगी। उनके मरीजों की खिदमत, मदरसे का मुआयना, कलीसा की देखभाल, ये सब काम मैंने अपने ज़िम्मे ले लिए। एक बार चंद दिनों के लिए मैं अपनी एक दोस्त के पास शहर गई, लेकिन वहाँ पहुंचकर मुझे एहसास हुआ मैं अपने गाँव से दूर नहीं रह सकती। शहर की फ़िज़ा में मेरा दम घुटने लगा। मुझे एक नामालूम शय की कमी महसूस हो रही थी। गाँव की झील और पहाड़ मुझे अपनी तरफ़ खींच रहे थे। सबसे बढ़कर डॉन मैनुअल से दूरी का एहसास मुझे काट खा रहा था। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मेरे बगैर वो किसी ख़तरे का शिकार हो रहे हैं और उन्हें मेरी शदीद ज़रूरत है। अपने रूहानी बाप के लिए मेरे अंदर ममता का एहसास जाग उठा था। मैं डॉन मैनुअल को वजूद की गराबार सलीब उठाने में सहारा देना चाहती थी।
मेरी चौबीसवीं सालगिरह के करीब मेरा भाई लेजारू अपना सारा असासा समेट कर अमेरिका से वापस लौट आया। वो मुझे और माँ को यहाँ से लेकर किसी शहर में, गालिबन मैड्रिड में सुकूनत इख्तियार करना चाहता था। लेजारू का ख्याल था कि गाँव में आदमी की सलाहियतें माऊफ हो जाती हैं और वो मजहूल होकर रह जाता है। कस्बाती ज़िंदगी मुतमद्दिन ज़िंदगी की हर एतबार से ज़िद होती है, उसने मुझसे कहा। अब ये देहाती ज़िंदगी काफ़ी हो चुकी। मैंने तुम्हें स्कूल की तालीम इसलिए नहीं दिलवाई है कि तुम यहाँ इन गंवार लोगों के साथ अपनी ज़िंदगी बर्बाद करो। मैं खामोशी से ये सब बातें सुनती रही, मगर दिल में मैंने पक्का इरादा कर लिया था कि गाँव छोड़ने की हर तजवीज़ की पुरजोर मुखालफत करूँगी। लेकिन माँ, जो उस वक्त कोई साठ के पेटे में थी, एक जगह से दूसरी जगह जाने के ख्याल से ही भड़क उठी और साफ साफ कह दिया कि वो ल्योकरना की झील, पहाड़ और सबसे बढ़कर डॉन मैनुअल को छोड़कर कहीं और नहीं जा सकती। तुम लोग बिल्लियों की तरह हो जो कभी अपनी जगह बदलने पर आमादा नहीं होती, मेरा भाई बार बार कहता। डॉन मैनुअल से गाँव के सारे लोगों और खुसूसन हम माँ बेटी की अकीदत देखकर लेजारो को डॉन मैनुअल से और भी नफरत पैदा हो गई। उसकी नज़रों में डॉन मैनुअल रुजत पसंदी और मजहबी तवाहुमात में सरतापा गर्क स्पेन के नुमाइंदा थे। कलीसा और मज़हब के ख़िलाफ़ तरक्की पसंद एतराज़ात के जिन हथियारों से लिजारू अमरीका से लेस होकर आया था, उन सब का उसने डॉन मैनुअल के ख़िलाफ़ इस्तेमाल शुरू कर दिया। उस नामर्दों के मुल्क स्पेन में वो कहा करता था, औरतों की नकेल मजहबी मुल्लाओं के हाथ में है और औरतों के हाथ में मर्दों की लगाम है। ये मुल्क, वो हिकारत से कहता, जागीरदाराना निज़ाम की मुताफ़िन बदरो है। उसकी ज़बान पर जागीरदाराना निज़ाम की इस्तिलाह सुनने वालों को खाइफ करने के लिए आती थी। उसके नज़दीक किसी चीज़ की मजम्मत के लिए सख्त तरीन अल्फाज जागीरदाराना और दकियानुसी थे। लेकिन उसकी शोला बयानी का न हम पर कोई असर हुआ और न गाँव वालों की तरफ से एक एहतराम आमेज़ बेनियाजी के अलावा कोई और रद्द अमल हुआ। इस रवैये से उसकी झुंझलाहट और बढ़ती और वो बड़े अफसोस के साथ कहता, इन जाहिलों की इसलाह नामुमकिन है। लेकिन लिजारू अपनी ज़कावत की वजह से वैसे बित्तबा नेक दिल था। उसे गाँव पर डॉन मैनुअल के इख्तदार की नौइयत समझने में ज़्यादा देर नहीं लगी और उसे जल्द ही पता चल गया कि डॉन मैनुअल ने गाँव के लिए क्या कुछ किया था। नहीं, ये आदमी दूसरों से अलग है, ये तो वली सिफत है, वो कहने लगा। लेकिन तुम्हें ये कैसे मालूम कि दूसरे मजहबी रहनुमा कैसे होते हैं? मैं पूछती। मुझे मालूम है, मैं समझ सकता हूँ, वो कहता। लेकिन इसके बावजूद उसने कभी चर्च में कदम नहीं रखा और न कभी अपनी आज़ाद ख्याली के मुजाहरे का कोई मौका रायगा जाने दिया। अगरचे डॉन मैनुअल के लिए उसकी ज़बान से हमेशा तौसीफ़ी कलमात निकलते थे। गाँव वालों के जहन में न जाने किस तरह ये बात एक तयशुदा हैसियत इख्तियार कर गई थी कि लिजारू और डॉन मैनुअल में जो गैर महसूस किस्म की रस्साकशी चल रही थी, वो बिल आखिर एक आखिरी मार्के पर मुंतज होगी या दूसरे अल्फाज में डॉन मैनुअल लिजारू को मुशर्रफ ब मजहब करेंगे।
लेजारू, जैसा कि उसने मुझे बाद में बताया, ये चाहता था कि डॉन मैनुअल को करीब से देखे और समझे। उसे ख्वाहिश थी कि उनसे मिले, बातचीत करे, उन्हें चर्च में सुने और उनकी रूहानी कुव्वत का राज दरियाफ्त करे। आखिरकार मेरे मुस्तकिल इसरार और उकसाहट पर वो डॉन मैनुअल को सुनने के लिए चर्च जाने पर आमादा हो गया। महज अपना तजस्सुस पूरा करने की गरज से जा रहा हूँ, उसने हमसे कहा। हाँ, ये आदमी दूसरों से यकीनन मुख्तलिफ है, लेजारो ने डॉन मैनुअल को सुनने के बाद कहा। लेकिन यह बात समझ में नहीं आती कि इतना ज़हीन आदमी इस खुराफात पर यकीन रखता हो जिसकी वो लोगों को तालीम देता है। यानी तुम समझते हो वो मुनाफिक हैं और उनके ख़यालात और अमल में तजाद है? मैंने पूछा। नहीं, मुनाफिक तो नहीं, लेकिन तबलीग का काम बतौर पेशा भी तो हो सकता है, लेजारू ने कहा। मेरे मुताल्लिक़ लेजारू का फ़ैसला था कि मुझे वो सारी किताबें पढ़नी चाहिए जो कुछ वो अपने साथ लाया था और कुछ जो मुझे उसके ईमा पर ख़रीदनी थी। तो तुम्हारे भाई ने तुम्हें अपना मुताला बढ़ाने की हिदायत की है, डॉन मैनुअल ने मुझसे कहा। ठीक है, अपने भाई की खुशनुदी के लिए ज़रूर पढ़ो। मुझे मालूम है तुम गलत किस्म की किताबें नहीं पढ़ोगी। चाहो तो नावलें पढ़ो। नावल उन तारीख़ों से ज़्यादा मुज़िर नहीं होते जो सच्ची कहलाई जाती हैं। यूं भी तुम मुताले में मसरूफ़ होगी तो तुम्हारा दिमाग गाँव की खुराफात से महफूज रहेगा। लेकिन कोशिश करके ऐसी किताबें पढ़ो जो तुम्हें ज़िंदगी का सुकून दे सकें, बहती हुई मौजों का खामोश और नर्म सुकून। क्या ये सुकून डॉन मैनुअल को हासिल था? उन्हीं दिनों मेरी वालदा सख्त अलालत के बाद वफ़ात पा गईं। आखिरी अय्याम में उनकी वाहिद ख्वाहिश यही रह गई थी कि किसी तरह डॉन मैनुअल लेजारू को मज़हब की तरफ रागिब कर दें। उन्हें यकीन था वो आसमान पर लेजारू से दोबारा मिलेंगी और तारों की वादी के किसी एक गोशे से ल्योकरना के पहाड़ और झील का नज़ारा करती रहेंगी। अब वो अपनी दानिस्त में खुदा का दीदार करने जा रही थी। तुम कहीं नहीं जाओगी, डॉन मैनुअल ने उनसे कहा। तुम यहीं रहोगी, तुम्हारा जिस्म इसी खाक में रहेगा और तुम्हारी रूह भी यहीं इसी घर में रहेगी। तुम अपने बच्चों को अपने सामने देखती रहोगी, गो वो तुम्हें देख नहीं सकेंगे। लेकिन मुक़द्दस फादर, मैं खुदा के हुजूर में जा रही हूँ उसके दीदार के लिए, माँ ने कहा। खुदा यहाँ भी मौजूद है, वो हर जगह है, तुम उसे यहाँ भी देख सकती हो, हम सबको उसमें और उसमें हम सबको देख सकती हो। जिस मुसर्रत से तुम्हारी माँ मौत को लब्बैक कह रही है, वही मुसर्रत उसकी अबदी ज़िंदगी रहेगी, डॉन मैनुअल ने मुझसे कहा। और फिर मेरे भाई की तरफ मुड़कर कहा, तुम्हारी माँ की जन्नत यही है कि वो सदा तुम्हें देखती रहे। उसे बचाने का यही मौका है। उससे वादा करो कि तुम उसके लिए दुआ करते रहोगे। लेकिन लेकिन क्या? उसने तुम्हें जन्म दिया है, वो तुम्हारी माँ है। उससे सिर्फ इतना कह दो कि तुम उसकी मगफरत की दुआ करोगे। मुझे मालूम है तुम वादा करने के बाद उस पर कायम रहोगे, और एक बार दुआ कर लो, फिर उसके बाद। मेरे भाई की आंखों में आंसू आ गए। माँ के बिस्तर मर्ग के पास दो जानू होकर उसने वादा किया।
और मैं आसमान पर तुम्हारे लिए, तुम सब के लिए दुआ मांगूँगी। माँ ने सलीब को बोसा देते हुए कहा और डॉन मैनुअल को देखते हुए अपनी जान जाने आफरी के सुपुर्द कर दी। मैं अपनी जान तेरे हाथों में सौंपता हूँ, डॉन मैनुअल ने जेरे लब कहा। अब घर में लेजारू और मैं तन्हा रह गए। माँ की मौत ने लेजारू और डॉन मैनुअल के दरमियान एक ताल्लुक पैदा कर दिया था। ऐसा मालूम होता था डॉन मैनुअल अपने दूसरे मरीजों और ज़रूरतमंदों को देने का वक्त भी लेजारू के लिए सर्फ कर रहे थे। सारी दोपहरें वो इकट्ठे गुजारते, कभी झील की तरफ़ टहलने निकल जाते और कभी इश्क पेचा की बेलों से ढके हुए सतरूनी कलीसा के खंडरात की तरफ़ चले जाते। एक दिन लेजारू ने मुझसे कहा, तुम्हें मालूम है, लोग कहते हैं कि हमारे गाँव की झील की तह में एक शहर दफन है और बाहर के बिल्कुल बीच की रात बारह बजे इस मदफून शहर के कलीसा की घंटियाँ बजती हुई सुनाई देती हैं। हाँ, मैंने कहा, करून वस्ता का एक जागीरदाराना शहर। मेरा ख्याल है, लिजारू ने बात जारी रखते हुए कहा, हमारे डॉन मैनुअल की रूह के पाताल में भी एक ऐसा ही शहर दफन है और कभी कभी उसकी घंटियाँ भी सुनाई दे जाती हैं। हाँ, मैंने कहा, डॉन मैनुअल की रूह के अंदर और तुम्हारी भी रूह के अंदर छुपा हुआ यह गरकाब शहर हमारे उन अजदाद की रूहों का कब्रिस्तान है जो इस दकियानूसी और जागीरदाराना गाँव ल्योकरना के कदीम बासी थे। आखिरकार भाई ने डॉन मैनुअल का वाज सुनने के लिए बिला नागा चर्च में हाजिरी देनी शुरू कर दी। आहिस्ता आहिस्ता लोगों में ये बात भी फैलने लगी कि अब लेजारू बाकायदा चर्च में शामिल होने वाला है और सबके साथ इशाए रब्बानी में शिरकत करेगा। इस खबर से गाँव भर में खुशी की लहर दौड़ गई। सब यूँ महसूस कर रहे थे जैसे लेजारू की चर्च में शमूलियत से गाँव को अपनी कोई खोई हुई शय मिल गई हो। ये खुशी इतनी बेसाख्ता और पुरखुलूस थी कि लेजारू को किसी किस्म की सुबकी या शिकस्त का एहसास न हुआ। आखिरकार सारे गाँव की मौजूदगी में और सबकी आँखों के सामने लिजारू की कम्युनियन का दिन आ पहुँचा। डॉन मैनुअल का चेहरा पहाड़ पर जमी हुई आगाज़ सरमा की बर्फ़ की तरह सफ़ेद पड़ गया था। वो इस तरह काँप रहे थे जिस तरह झील का पानी बाद शुमाल के झोंकों से मुर्तश हो जाता है। जब वो मुकद्दस शबी हाथ में लिए हुए आगे बढ़े और लिजारू के होठों के करीब हाथ ले गए तो उन्हें चक्कर सा आ गया और मुकद्दस शबी उनके हाथ से छूटकर नीचे गिर पड़ी और लिजारू ने खुद ही उसे उठाकर होठों से लगा लिया। डॉन मैनुअल की आँखों में झिलमिलाते हुए आँसू देखकर सब सोच रहे थे कि लिजारू डॉन मैनुअल को कितना अजीज है। सुबह सादिक का वक्त था और कहीं एक मुर्गा बांग दे रहा था। घर वापस आने के बाद जब मैं और लेजारू तन्हा हुए तो मैं उसे लिपट गई और उसकी पेशानी को चूमते हुए कहा, लेजारू मेरे भाई, तुमने आज हमें ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी दी है। तुमने आज इस गाँव के हर फर्द को, इन्हें जो जिंदा हैं और उन्हें जो मर चुके हैं, सबसे ज़्यादा अपनी मरहूम माँ को ऐसी मुसर्रत बख्शी है जिसका कोई ठिकाना नहीं। मेरा मकसद भी यही था, लेजारू ने आहिस्ता से कहा।
नहीं, सिर्फ हम लोगों को खुश करने के लिए नहीं, बल्कि सबसे पहले अपने आप की खातिर, अपने दिलो जहन की तब्दीली की वजह से तुमने ये काम किया है लिजारो। तब मेरे भाई लिजारू ने, जिसके चेहरे पर जर्दी खुंडी हुई थी और जो इस तरह कांप रहा था जिस तरह डॉन मैनुअल कम्युनियन देते वक्त कांप रहे थे, मुझे आहिस्ता से माँ की मखसूस कुर्सी पर बिठा दिया और दो एक गहरी सांसें लेकर मुझसे इस तरह मुखातिब हुआ जैसे किसी सरबस्ता राज का इंकशाफ कर रहा हो। एंजेलिटा, मैं तुम्हें हर बात बता देना चाहता हूँ, पूरी हकीकत तुम्हारे सामने रख देना चाहता हूँ, इसलिए कि मैं अब तुमसे छुपा नहीं सकता और इसलिए भी कि मैं अब छुपाना भी नहीं चाहता, क्योंकि जल्द या बदेर तुम इस राज की हकीकत को जान जाओगी और अगर उस वक्त तुम्हें पूरी बात मालूम न हुई तो वो और ज़्यादा बुरी बात होगी। लिजारू मध्यम और पुरसुकून आवाज़ में कहता गया और एक जां गुसल दर्द मेरे वजूद में फैलने लगा। झील और सतरूनी कलीसा के खंडरात की तरफ घूमते हुए डॉन मैनुअल ने लिजारू को समझाया, तुम्हारे शुकूक और तुम्हारे नज़रियात तुम्हारा ज़ाती मामला है, उन्हें अपनी ज़ात तक ही महदूद रखो। उनका इजहार दूसरे बेशुमार मासूम लोगों के अकायद को मुतज़लज़िल कर सकता है। इस तरह तुम उन्हें कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते, बल्कि उनसे उनके सुकून और इत्मीनान की जन्नत भी छीन लोगे। तुम्हें मज़हब पर अगर दिल से यकीन नहीं है तो ना सही, कम अज़ कम दूसरों के लिए एक गलत मिसाल बनने से बचने की खातिर, दूसरों को बचाने की खातिर ज़ाहिरी तौर पर मजहबी शायर की हत्तुल इम्कान पाबंदी करो। ये सब बातें डॉन मैनुअल ने लिजारो को तब्दील करने की खातिर नहीं, बल्कि गांव के दूसरे लोगों के अकायद महफूज रखने की खातिर की। लेकिन लेकिन ये सब कैसे मुमकिन है? मैं सरासीमगी के आलम में चीख उठी। सब कुछ मुमकिन है मेरी बहन, हर बात मुमकिन है, लिजारो ने मुझे समझाते हुए कहा। और जब मैंने डॉन मैनुअल से कहा, आप एक दीनी मुबल्लिग होकर मुझे ज़ाहिरदारी का मशवरा दे रहे हैं, तो उन्होंने कहा, ज़ाहिरदारी? नहीं, ये ज़ाहिरदारी नहीं है। वो जो किसी ने कहा है, मुक़द्दस पानी को हाथ लगाने की देर है, तुम्हारा दिल खुद ब खुद बदल जाएगा। मैंने उनकी आंखों में देखते हुए पूछा, इसके मानी ये हुए कि आपने पहले वाज सुनाने से इब्तिदा की और फिर उसके बाद खुद ब खुद अकीदे की दौलत आपको मिल गई। वो मेरी नज़रों की ताब न ला सके और झील के उस पार देखने लगे। उनकी आंखों में आंसू उमड़ आए। उस लम्हे डॉन मैनुअल का राज मुझ पर मुनकशिफ हुआ। लिजारू, मैं दर्द से करा उठी। ठीक उसी लम्हे पागल बिलासिलो गली से चीखता हुआ गुजरा, या रब, या रब, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? लिजारो इस तरह लरज उठा जैसे वो आवाज़ बिलासिलो की नहीं बल्कि डॉन मैनुअल की या खुद ईसा मसीह की आवाज़ हो। डॉन मैनुअल के राज के साथ लिजारो ने तवक्कुफ़ के बाद कहा, मुझ पर उस लम्हे उनके मकासद और उन मकासद का तकद्दुस भी मुनकशिफ हो गया। डॉन मैनुअल मुक़द्दस आदमी है मेरी बहन, सच्चे मानों में मुक़द्दस आदमी। और उस मुक़द्दस आदमी ने अपनी फतूहात में मज़ीद इजाफे के लिए नहीं बल्कि अपने मुक़द्दस मकसद की खातिर मुझे जीत लिया।
जिन लोगों ने अपनी रूहानी ज़िंदगी उनके सुपुर्द कर रखी है और उन लोगों की मासूम मुसर्रत और सुकून कल्ब को, जिसे तुम चाहो तो एक धोखा भी कह सकती हो, बरकरार रखने की खातिर उन्होंने ये काम किया। मैंने महसूस किया कि उनका इस तरह लोगों को धोखा देना, अगर ये धोखा है, उनके ज़ाती मफाद के लिए नहीं था। मैंने उनके दलाइल को तस्लीम कर लिया और चर्च से वाबस्ता होने के लिए तैयार हो गया। मैं वो दिन कभी नहीं भूल सकता जिस दिन मैंने उनसे कहा, मगर डॉन मैनुअल, क्या सच्चाई का, सदाकत का मर्तबा सबसे बड़ा नहीं है? और डॉन मैनुअल ने कांपते हुए मुझसे सरगोशी में कहा, हालाँकि उस वक्त भरे मैदान में सिवाय हम दोनों के और कोई नहीं था। सच्चाई, लिजारू, सच्चाई इतनी हौलनाक, इतनी नाकाबिल बर्दाश्त और इतनी ख़तरनाक शय है कि शायद सीधे साधे लोग उसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ आप मुझे उस सच्चाई की एक झलक इस तरह क्यों दिखा रहे हैं जैसे आप एतराफ़ गाह में हों? मैंने पूछा। इसलिए कि अगर मैं इसका इजहार न कर देता तो शायद मुझे शिद्दत कर्ब से दीवाना वार भरे बाजार में चीख चीख कर इसका ऐलान करना पड़ता, और मैं कभी किसी भी हालत में ऐसा नहीं करना चाहता, क्योंकि मैं यहाँ इसलिए हूँ कि अपने मुअ्तक़िदीन की रूहों को ज़िंदगी दूँ, उन्हें मुसर्रत दूँ और उन्हें इस ख्वाब में मगन रखूँ कि उनकी ज़िंदगी अबदी है। मेरा काम उन्हें तबाह करना नहीं है। यहाँ उन लोगों की ज़रूरत यह है कि वो सेहतमंद तौर पर ज़िंदा रहें, एक मुश्तरक और मुत्तहिद एहसास में सच्चाई के साथ ज़िंदा रहें। चर्च इसी ज़रूरत को पूरा करता है, उन्हें जीने के काबिल बनाता है। रही सच्चे मज़हब की बात, तो वो हर मज़हब जो अपने पैरुओं को रूहानी तौर पर जीना सिखाता है, मरने के लिए पैदा होने के अलमनाक एहसास में उनकी ढारस बंधाता है, इस हद तक सच्चा मज़हब है। और हर कौम के लिए सबसे सच्चा मज़हब उसका अपना मज़हब होता है, वो मज़हब जिसने उस कौम को पैदा किया है। और मेरा मज़हब दूसरों को ढारस बंधा कर ढारस हासिल करना है। यह और बात कि मैं दूसरों को जो तसल्ली देता हूँ वो तसल्ली मेरे लिए नहीं है। डॉन मैनुअल के ये अल्फाज मैं ज़िंदगी भर नहीं भूल सकूँगा, लिजारो ने कहा। लेकिन तुम्हारा आज का कम्युनियन तो मज़हब और चर्च का खुला मजाक है। मेरे मुंह से बेख्तियार निकल गया और साथ ही मुझे इन अल्फाज पर पशेमानी महसूस होने लगी। ये अगर बेहुरमती है तो फिर जिसने कम्युनियन दिया उसके बारे में क्या कहोगी? उसके वाज और खुतबों के बारे में क्या कहोगी? या खुदा, ये कैसी शहादत है? और अब एक और शख्स लोगों को ढारस बंधाने के लिए आ गया है, मेरे भाई ने कहा। तुम्हारा मतलब है लोगों को फरेब देने के लिए? मैंने पूछा। नहीं, फरेब देने के लिए नहीं, बल्कि उनके ईमान को मजबूत बनाने के लिए। गांव के लोगों के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? क्या वो लोग दिल से ईमान रखते हैं? मैंने पूछा। मैं कैसे जान सकता हूँ? ये लोग सोचे बगैर आदतन और तकलीदन एतक़ाद रखते हैं। इन्हें उस ख्वाब से बेदार नहीं करना चाहिए। इन्हें अपने एहसास के अफलास में जीने दो ताकि वो एहसास की फरावानी के अजाब से महफूज रहें। मुबारक हैं वो लोग जिनके दिल गरीब हैं। तुमने ये बातें डॉन मैनुअल की ज़बान से सीखी हैं मेरे भाई। अब मुझे ये बताओ, तुमने माँ से बिस्तर मर्ग पर जो वादा किया था उसका क्या हुआ?
यकीनन मैंने अपना वादा पूरा किया है। तुम मुझे क्या समझती हो? क्या तुम्हारा ख्याल है कि मरती हुई माँ से मैंने जो वादा किया था, उससे फिर जाऊँगा? कौन जाने, हो सकता है तुमने उन्हें इस ख्याल से धोखा दिया हो कि वो सुकून से मर सकें। मैंने अपना वादा पूरा किया है। कोई दिन ऐसा नहीं गया जब मैंने माँ के लिए दुआ ना मांगी हो। अगर मैं अपना अहद पूरा ना करता तो मुझे इत्मीनान नसीब ना होता। सिर्फ़ माँ के लिए दुआ की और किसके लिए करता? अपने लिए और अब से डॉन मैनुअल के लिए। हम दोनों जुदा होकर अपने अपने कमरों को चले गए। मैं रात भर रोती रही और अपने भाई और डॉन मैनुअल के लिए यकीन और ईमान की दुआ मांगती रही और लेजारो पता नहीं किसके लिए दुआ करता रहा। उस दिन के बाद से मैं डॉन मैनुअल से तन्हाई में मिलने से खाइफ रहने लगी। गो उनके कामों में बदस्तूर उनका हाथ बटाती रही। ऐसा मालूम होता था उन्हें मेरी अंदरूनी खलिश और इज़्तिराब का एहसास हो गया था और वो इसकी वजह जानने की कोशिश कर रहे थे। आखिरकार मैं तोबा गाह में उनके सामने पहुँची। यहाँ कौन मुनसिफ था और कौन खताकार। हम दोनों, वो और मैं, सर झुकाकर रोते रहे। डॉन मैनुअल ने आखिर उस हौलनाक सुकूत को तोड़ा और दूर किसी मकबरे से आती हुई आवाज़ में मुझसे कहा, लेकिन एंजेलिना, तुम दस साल की उम्र में जो ईमान रखती थी, अब भी उसी ईमान पर कायम होना, तुम्हारा एतकाद मुतज़लज़िल तो नहीं हुआ? नहीं फादर, मेरा एतकाद अब भी कायम है। तो फिर इस एतकाद को बरकरार रखो और अगर शुभात सर उठाएँ तो उन्हें कुचल दो, उनकी तरफ़ से खुद अपने कान बंद कर लो, हमें ज़िंदा रहना है। लेकिन मुक़द्दस फादर, क्या आप यकीन रखते हैं? मैंने हिम्मत करके कांपते हुए पूछा। एक लम्हे के लिए वो रुके और फिर अपने आप पर काबू पाकर कहा, हाँ, मैं यकीन रखता हूँ। लेकिन किस चीज़ पर फादर? क्या आपको दूसरी ज़िंदगी पर यकीन है? क्या आपको एतकाद है कि हम मरने के बाद हमेशा के लिए नहीं मर जाते? क्या आपको यकीन है कि दूसरी ज़िंदगी में हम दोबारा मिलेंगे और मोहब्बत करेंगे? क्या आपको दूसरी ज़िंदगी पर यकीन है फादर? ज़ब्त गिरिया से उनका चेहरा तमतमा उठा और नज़रें ऊपर उठाए बगैर उन्होंने कहा, इन बातों का ज़िक्र नहीं करना चाहिए मेरी बच्ची। आज जब मैं इन यादों को कागज़ पर मुंतकिल कर रही हूँ, मेरे अंदर ये सवाल उभरता है, उन्होंने क्यों मुझे धोखा नहीं दिया? उन्होंने मुझे वो फरेब क्यों ना दिया जो दूसरों को दे रहे थे? वो अपने आप को या मुझे क्यों धोखा ना दे सके? मैं समझती हूँ उनकी वो तकलीफ़ और कर्ब इसलिए था कि वो मुझे फरेब देने के लिए अपने आप को फरेब देने में कामयाब ना हो सके। और अब उन्होंने बात जारी रखते हुए कहा, मेरे लिए, तुम्हारे भाई के लिए, खुद अपने लिए और सबके लिए दुआ मांगो। हमें ज़िंदा रहना है, हमें दूसरों को ज़िंदगी देनी है। और कुछ देर के सुकूत के बाद उन्होंने कहा, एंजेलिना, तुम शादी क्यों नहीं कर लेती? या आपको मालूम है मुक़द्दस फादर? नहीं नहीं, तुम्हारा ब्याह हो जाना चाहिए। मैं और लेजारो मिलकर तुम्हारे लिए शौहर तलाश करेंगे। तुम्हें इन बेकार ख्यालात से छुटकारा पाने के लिए ज़रूर शादी कर लेनी चाहिए। बेकार के ख्यालात, डॉन मैनुअल? मैंने पूछा। मैं जानता हूँ मैं क्या कह रहा हूँ।
दूसरों के लिए अपने आप को अजियत में मत मुब्तला करो। हम में से हर एक के लिए अपनी अपनी जवाबदही का बोझ ही काफ़ी है। आप ये बातें कह रहे हैं, डॉन मैनुअल। आप मुझे शादी का, दूसरों के मसाइल से बेनियाज बनने का मशवरा दे रहे हैं। मुझे आपसे ये तवक्को नहीं थी, डॉन मैनुअल। तुम ठीक कह रही हो, एंजलिना। मुझे खबर नहीं है मैं क्या कह रहा हूँ। मैं अपने होश में नहीं हूँ, क्योंकि मैं तुम्हारे सामने अपना एतराफ़ कर रहा हूँ। लेकिन ये सच है, आदमी को ज़िंदा रहना है, आदमी को ज़िंदा रहना पड़ता है। और जब मैं चर्च से निकलने के लिए खड़ी हुई तो उन्होंने कहा, और अब एंजलिना, इस गाँव के नाम पर पूछता हूँ, क्या तुमने मेरे गुनाह को माफ़ किया? मुझे अपने आप में एक पुरसरार पाकीज़गी और तकद्दुस का एहसास हुआ और मैंने उनसे कहा, बाप, बेटे और रूहुल कुद्स के नाम पर मैंने तुम्हें अपने गुनाह से पाक किया। हम चर्च से बाहर निकले और मैंने महसूस किया मेरे अंदर ममता का एक दरिया उमड़ पड़ा है। लेजारो ने अपने आप को मुकम्मल तौर पर डैन मैनुअल और उनके नस्बुलैन से वाबस्ता कर दिया था। अब वो उनका रफ़ीक और मुआविन था। एक मुश्तरक राज ने उन्हें एक दूसरे से बहुत करीब कर दिया था। लेजारो अब डॉन मैनुअल की शख्सियत की अथाह गहराइयों में आहिस्ता आहिस्ता उतर रहा था। क्या आदमी है, लेजारो ने एक बार मुझे बताया। कल हम दोनों झील के किनारे जा रहे थे। डॉन मैनुअल कहने लगे, यह झील मेरे लिए ज़िंदगी की सबसे अजियतनाक तरगीब रही है। मैंने वजाहत तलब नज़रों से उन्हें देखा और वो कहते गए, मेरे बाप जिनका नब्बे साल की उम्र में इंतकाल हुआ, मुझे बताया करते थे कि ज़िंदगी भर खुदकुशी की तरगीब उन पर एक अजाब की तरह मुसल्लत रही। यह आसे पता नहीं कब से उनका ताक़ुब करता रहा और बचपन से लेकर अपनी सारी उम्र वो इस तरगीब के ख़िलाफ़ जद्दोजहद करते रहे और ये जद्दोजहद उनकी ज़िंदगी और उसकी मानवीयत का बायस बनी। इस तरगीब से बचने का रास्ता उन्होंने ये निकाला कि ज़िंदा रहने और अपनी ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ की कोशिशों की तरफ गैर मामूली तंदही और तवज्जो से मसरूफ़ हो गए। इस तरगीब और अपनी मज़ाहमत की तफसीलात वो मुझे बताते थे। ये सब मुझे एक तरह की दीवानगी मालूम होती थी और ये दीवानगी मुझे विरसे में मिली है। अपनी तह में गर्दाब और गोद में आसमान को लिए हुए झील का ये बज़ाहिर पुरसुकून पानी मुझे किस तरह आवाज़ देता है तुम नहीं जान सकते। मेरी ज़िंदगी लेजारो मुसलसल खुदकुशी की एक शक्ल रही है। खुदकुशी के ख़िलाफ़ जद्दोजहद भी दरअसल खुदकुशी है, लेकिन हमारे लोगों की ज़िंदगी भी यही है, वो भी इसी तरह जीते हैं। कुछ देर के तवक्कुफ़ के बाद वो फिर कहने लगे, ये नदी जो यहाँ एक पुरसुकून झील की शक्ल में फैल गई है, यहाँ से निकलकर मैदानों से गुजरती हुई तुंदो तेज़ आबशारों में ढल कर गिरती है और घाटियों और गारों में रास्ता बनाती हुई शहर तक पहुँच जाती है। इस झील की तरह यहाँ गाँव में हम लोगों की ज़िंदगी भी एक ठहरा हुआ पानी है, लेकिन तुंदो तेज़ आबशार के मुकाबले में जिसका नज़ारा आदमी को खौफजदा कर देता है, यहाँ इस खामोश पानी के करीब जिसकी पुरसुकून सतह पर तारों का अक्स झिलमिलाता है, खुदकुशी की तरगीब ज़्यादा शदीद होती है। लेज़ारू, मैंने उन गरीब और जाहिल किसानों को बिस्तर मर्ग पर देखा है। ये लोग जिन्होंने कभी अपने गाँव से बाहर कदम नहीं निकाला, खुद इनके लबों से मैंने सुना है या समझा है कि इनकी मौत का असल मरज़ क्या है। बिस्तर मर्ग पर पड़े हुए इन लोगों के सिरहाने मैंने ज़िंदगी की उकताहट, थकन और दरमानदगी का वो फैला हुआ अंधकार देखा है जो कभी कम नहीं होगा, जो भूख से हज़ार बार ज़्यादा भयानक है। इसीलिए मैं कहता हूँ लेज़ारो, हमें अपने गाँव में, अपने काम में खुदकुशी करते हुए चलने दो, और जिस तरह झील आसमान के ख्वाब में मगन है, उसी तरह गाँव को अपने इस ख्वाब में मगन रहने दो कि यही उसकी ज़िंदगी है। एक बार लेज़ारो मुझसे कह रहा था, हमने एक नौजवान चरवाही को देखा जो नशेबी पहाड़ी की चोटी पर खड़ी हुई थी, जहाँ से सामने जेल नज़र आ रही थी, और वो चरवाही ऐसी आवाज़ में गा रही थी जिसमें झील के पानी से ज़्यादा शादाबी और ताजगी थी। डॉन मैनुअल ने मुझे रोक कर उस लड़की की तरफ इशारा करते हुए कहा, देखो, ऐसा मालूम होता है जैसे वक्त की गर्दिश थम गई है, जैसे वो लड़की वहाँ असल से खड़ी हुई गा रही है और अबद तक रहेगी, जैसे वो उस वक्त भी यहाँ इसी तरह खड़ी हुई थी जब मेरे शऊर ने आँख खोली, और उस वक्त भी इसी तरह खड़ी रहेगी जब मेरे शऊर की आंखें बंद हो जाएंगी। ये लड़की इन चट्टानों का एक हिस्सा मालूम होती है। और एक दिन जिसे मैं कभी भूल नहीं सकता, बर्फ़बारी हो रही थी और उन्होंने मुझसे कहा, लेज़ारो, क्या तुमने कोई इससे ज़्यादा बड़ा राज देखा है कि बर्फ़ झील पर गिरती है तो फना हो जाती है, लेकिन पहाड़ पर चादर की तरह छा जाती है? लेज़ारो अपने नए जोश और जज्बे में इतनी मुस्तैदी से सरगर्म हो गया कि कभी कभी डॉन मैनुअल को उसे रोकना पड़ता। एक बार वो गांव में अपनी इस्लाह पसंदी की धुन में अंधभक्ति के खिलाफ मुहिम चला रहा था। डॉन मैनुअल को पता चला तो उन्होंने उसे रोका, इन्हें रहने दो, इन लोगों को यह समझाना बहुत मुश्किल है कि अकीदे और अंधभक्ति में कहाँ ख़त फासिल खींचा जाए, और सबसे ज़्यादा ख़ुद हमारे लिए ये काम मुश्किल है। जहाँ इन्हें सुकून और इत्मीनान मिलता है वहाँ इनके रास्ते में मत आओ। इन लोगों के लिए हर चीज़, हत्ता कि एक दूसरे से मुतनाक़िस चीज़ों पर भी एतक़ाद रखना किसी भी चीज़ पर एतक़ाद न रखने से बेहतर है। लेज़ारो ने मुझे बताया कि एक बार वो दोनों चौदहवीं की रात झील के किनारे से गांव वापस हो रहे थे। झील की सतह पर कोहिस्तानी हवा के झोंके लहरें पैदा कर रहे थे और हर लहर चांद की सीमी किरणों से जगमग कर रही थी। डॉन मैनुअल ने उस मंजर की तरफ इशारा करते हुए कहा, देखो पानी लिटनी पड़ रहा है और अब कह रहा है, बाबे बहिश्त हमारे लिए दुआ कर। उनकी पलकों पर दो पोशीदा आंसू कांपे और एक सानिये के लिए चौदहवीं के चांद की जिया मुस्तार लेकर शबनम की तरह घास पर गिर गए।
वक्त गुजरता गया। भाई को और मुझे एहसास हो रहा था कि डॉन मैनुअल की कुव्वत ने जवाब देना शुरू कर दिया है और अब अंदर ही अंदर घुन की तरह खाने वाले गहरे दुख को मुकम्मल तौर पर छुपाए रखना उनके लिए मुश्किल होता जा रहा था। शायद कोई मोहलिक रोग उनके जिस्म और रूह को दीमक की तरह खाए जा रहा था। लिजारू ने शायद उनका ध्यान बटाए रखने के ख्याल से एक नई तजवीज़ पेश की कि चर्च की तरफ से किसानों की एक ज़राअती यूनियन कायम की जाए। यूनियन? डॉन मैनुअल ने उदास लहजे में जवाब दिया। यूनियन क्या होती है? मैं सिर्फ एक यूनियन से वाकिफ़ हूँ और वो है चर्च, और तुम जानते हो ये यूनियन क्या कहती है। मेरी बादशाहत इस दुनिया की नहीं है, लिहाजा लिजारू हमारी बादशाहत इस दुनिया की नहीं है। तो क्या दूसरी दुनिया की है? लिजारू ने पूछा। डॉन मैनुअल ने सर झुका लिया। दूसरी दुनिया भी यही है लिजारू, क्योंकि इस दुनिया में दो बादशाहतें हैं, या शायद दूसरी दुनिया, पता नहीं मैं क्या कह रहा हूँ। रही यूनियन की बात तो दरअसल तुम्हारे तरक्की पसंदी के दिनों की पुरानी ख्वाहिश है, लेकिन नहीं लिजारू, ये मज़हब का काम नहीं है कि वो इस दुनिया के इक़्तिसादी और सियासी झगड़ों को चुकाता फिरे। खुदा ने यह काम लोगों पर अपनी अक्ल फ़हम के मुताबिक तय करने के लिए छोड़ दिया है। उन्हें अपने तौर पर सोचने और अमल करने दो। उन्हें इस दुनिया में अपनी पैदाइश के अलमिये पर ढारस हासिल कर लेने दो। उन्हें इस फरेब में हत्तुल इम्कान खुश रहने दो कि उनकी ज़िंदगी बेकार और बेमसरफ़ नहीं है। मैं गरीबों को अमीरों की या अमीरों को गरीबों की इताअत की तलकीन करने नहीं आया हूँ। हर एक के लिए हर एक में मुआफ़ी और दरगुज़र और बेनियाजी पैदा करना मेरा काम है। रहा समाजी मसला तो उसे भूल जाओ, ये हमारा काम नहीं। फ़र्ज़ करो एक ऐसा नया मुआशरा पैदा भी हो जाए जिसमें अमीर और गरीब की तफरीक ना हो, जिसमें दौलत की तकसीम मुनसिफाना हो, जिसमें सब एक दूसरे के लिए हों, तो फिर उसके बाद क्या होगा? क्या इसका इम्कान नहीं कि ये आम खुशहाली ज़िंदगी में और ज़्यादा उकताहट और बेजारगी पैदा कर दे? मैं जानता हूँ एक इनकलाबी रहनुमा ने कहा है कि मज़हब आदमियों के लिए अफ्यून है। अफ्यून, हाँ अफ्यून। उन्हें अफ्यून ही दो, उन्हें सोने और ख्वाब देखने दो। मेरी ये सारी दीवानावार जद्दोजहद क्या है? ये भी तो अफ्यून ही है। इसके बावजूद मैं ना अच्छी तरह सो सकता हूँ और ना सुहाने ख्वाब देख सकता हूँ। मेरी ज़िंदगी ऐसा दहशतनाक ख्वाब है कि मैं भी हमारे रूहानी आका के साथ कह सकता हूँ, मेरी रूह मौत के मरज़ में गिरफ्तार है। नहीं लेजारू, हम कोई यूनियन कायम नहीं करेंगे। अगर ये लोग कायम करना चाहें तो इनकी मर्ज़ी। इस तरह इन्हें अपने जहनों को काम में लाने का मौका मिलेगा। अगर वो यूनियन के खेल से खुश हो सकते हों तो उन्हें खुश होने दो। रफ्ता रफ्ता सारे गांव को यह बात मालूम हो गई कि डॉन मैनुअल की ताकत जवाब दे रही थी। वो अब जल्द थक जाते थे। उनकी आवाज़ में, उस मौजज़ाना आवाज़ में अब एक अंदरूनी कपकपाहट आ गई थी। अब वो खुतबे के दौरान में लोगों को दूसरी दुनिया की बातें बताते हुए हर चंद लम्हों के बाद रुक जाते और आंखें बंद कर लेते।
लोग कहते, वो उस दुनिया को अपने सामने देख रहे हैं। ऐसे मौक़ों पर पागल बिलासिलो इस तरह फूट फूट कर रोता जैसे अभी उसका कलेजा फट जाएगा। यूं भी उन दिनों पागल बिलासिलो की हंसी बहुत कम हो गई थी और उसकी जगह आंसुओं ने ले ली थी, और अब वो कभी हंसता भी तो उसके कहकहों में फरियाद की बाज़गश्त होती थी। ईद फ़साह के आखिरी हफ्ते में डॉन मैनुअल ने हमारी दुनिया में, हमारे गांव में हम लोगों को नमाजें पढ़ाईं और उस वक्त पूरे इज्तिमा ने नामालूम तौर पर तेज़ी से करीब आते हुए अलमिये का एहसास कर लिया। डॉन मैनुअल ने आखिरी बार आम इज्तिमा में या रब या रब तूने मुझे क्यों छोड़ दिया को दोहराया तो इन अल्फाज ने एक अजीब रंग ले लिया था। ये डॉन मैनुअल का आखिरी कम्युनियन था। जब लेज़ारो की बारी आई तो इस बार उन्होंने एक मुस्तहकम हाथ से उसे कम्युनियन दिया और दुआ के बाद झुककर सरगोशी में कहा, इस ज़िंदगी के अलावा और कोई अबदी ज़िंदगी नहीं है। लोगों को ख्वाब देखने दो कि ये ज़िंदगी अबदी है। अपनी चंद रोज़ा हयात में इन्हें अबदी ज़िंदगी के ख्वाब देखने दो। और जब मेरी बारी आई तो उन्होंने कहा, दुआ करो मेरी बच्ची, हमारे लिए दुआ करो। इसके बाद उनकी ज़बान से जो अल्फाज निकले वो आज भी मेरे लिए एक न समझ में आने वाले राज बनकर जहन में जागुजी हैं। एक ऐसी आवाज़ में जो किसी दूसरी दुनिया से आती हुई मालूम हो रही थी, उन्होंने मुझसे कहा, और हमारे आका ईसा मसीह के लिए भी दुआ करो। मैं उठी तो ऐसा मालूम हो रहा था जैसे मेरे जिस्म की सारी ताकत जवाब दे गई हो। मैं नींद के आलम में चल रही थी, हर चीज़ एक ख्वाब मालूम हो रही थी। मुझे ख्याल आया मुझे उस पहाड़ और झील के लिए भी दुआ करनी होगी। फिर मैंने सोचा मुझ पर आसेब का साया हो गया है। जब मैं घर पहुंची तो मैंने वो सलीब उठाई जिसे मेरी माँ ने अपने हाथों में थामे हुए जान दी थी, और मैं बहते हुए आंसुओं में उसे तकती रही। मेरे जहन में ये फरियाद गूंज रही थी, या रब, या रब तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। ये फरियाद दो मसीहों ने की थी, एक जो इस कायनात अर्जी का मसीह था, दूसरा जो इस गांव ल्योकरना का मसीह था। मैंने दुआ की, आसमानों पर और ज़मीन पर तेरी मर्ज़ी पूरी होकर रहेगी, और फिर हमें तरगीब के रास्ते से बचा, आमीन। फिर मैं मुक़द्दस मरियम के मुजस्समे की तरफ मुड़ी जो अपने दिल में सात पेवस्ता तीर लिए हुए खड़ी थी, और मैंने दुआ की, मुक़द्दस मरियम, कंवारी मरियम, अब और मौत के वक्त हम गुनाहगारों के लिए दुआ कर। दुआ के ये अल्फाज ज़बान से पूरी तरह निकले भी न थे कि मैंने अपने आप से पूछा, कौन गुनाहगार है? अगर हम गुनाहगार हैं तो हमारा गुनाह क्या है? इस सवाल ने मुझे दिन भर मुस्तरिब रखा। दूसरे दिन मैं डॉन मैनुअल से मिलने गई। उनके चेहरे पर डूबते सूरज की कैफियत थी। मैंने उनसे पूछा, आपको याद है मुक़द्दस फादर, कई साल पहले मैंने आपसे एक सवाल पूछा था और आपने कहा था मुझसे यह सवाल मत करो, इसका जवाब तुम्हें मदर कलीसा के उलमाए दीन दे सकेंगे।
यकीनन याद है, डॉन मैनुअल ने कहा। और मैंने तुमसे यह भी कहा था कि शैतान तुम्हारे दिल में ऐसे सवालात डालता है। तो फिर आज मुक़द्दस फादर, मैं जो शैतान के ज़ेर असर हूँ, आपके पास एक और सवाल लाई हूँ, जो मेरा निगहबान शैतान मेरे दिल में डाल गया है। पूछो। कल जब आप मुझे कम्युनियन दे रहे थे तो मुझसे कहा था, हम सब के लिए दुआ करो, इसे मत दोहराओ और आगे बढ़ो। मैं घर पहुँची और दुआ का आगाज़ किया। जब मैं इस आयत पर पहुँची, अब और मौत के वक्त हम गुनाहगारों के लिए दुआ कर, तो मेरे अंदर से एक सवाल उभरा, कौन गुनाहगार है? अगर हम गुनाहगार हैं तो हमारा गुनाह क्या है? हमारा गुनाह क्या है मुक़द्दस फादर? हमारा गुनाह, उन्होंने जवाब दिया। स्पेन की तबलीगी कलीसा के एक बहुत बड़े आलिम ने एक बार इसका जवाब दिया था। ज़िंदगी एक ख्वाब है कि मुसन्निफ़ काल्ट्रिन ने कहा था, आदमी का सबसे बड़ा गुनाह उसकी पैदाइश है। हमारा गुनाह ये है कि हम पैदा हुए हैं। इस गुनाह का कफ़ारा क्या है? मैंने पूछा। जाओ और दोबारा दुआ करो। एक बार फिर कहो, अब और मौत के वक्त हम गुनाहगारों के लिए दुआ करो। हाँ, अंजाम कार इस ख्वाब का, इस ज़िंदगी का कफ़ारा मुमकिन है। अंजाम कार वो वक्त आएगा जब पैदाइश का ये चक्कर इख्तिताम को पहुँच जाएगा। और जैसा कि काल्ट्रिन ने कहा है, नेकी करना या नेकी का बहरूप भरना, ख्वाह वो आलम ख्वाब ही में क्यों ना हो, कभी रायगा नहीं होता। आखिरकार उनकी रुखसत की घड़ी आ पहुँची। सारे गाँव ने उस लम्हे को आते हुए देखा। ये डॉन मैनुअल का आखिरी और बेहतरीन सबक था जो उन्होंने गाँव वालों को दिया। वो बेकारी या तन्हाई में जान देना नहीं चाहते थे। उन्होंने अपने लोगों को तालीम देते हुए चर्च में जान दी। घर से उन्हें कुर्सी पर उठाकर चर्च ले जाया गया, क्योंकि फालिज की वजह से वो चलने फिरने से माजूर हो गए थे। चर्च जाने से पहले उन्होंने मुझे और लिजारू को अपने घर बुलाया और जब तीनों तन्हा हुए तो उन्होंने कहा, अब इन गरीब भेड़ों की रखवाली तुम्हारे ज़िम्मे है। इन्हें जिए जाने की तोहमत पर ढारस हासिल करने दो। इन्हें उन बातों पर यकीन रखने दो जिन पर मैं यकीन न रख सका। और लिजारो, जब तुम्हारा आखिरी वक्त आ पहुँचे तो मेरी रूह और जिस तरह एंजेलिना करेगी, मुक़द्दस रोमन कैथोलिक चर्च की आगोश में, यानी ल्योकरना की मुक़द्दस मदर कलीसा की आगोश में अपनी जान दो। और अब अलविदा, उस वक्त तक के लिए जब हम फिर नहीं मिल सकेंगे, क्योंकि ज़िंदगी का यह ख्वाब अब ख़त्म होने वाला है। मुक़द्दस फादर, मुक़द्दस फादर, मैं शिद्दत गम से कराह उठी। परेशान न हो एंजेलिना, सारे गुनाहगारों के लिए दुआ करती रहो, उन सब के लिए जो पैदा हुए हैं, और उन्हें ख्वाब देखने दो, उन्हें ख्वाब देखने दो। मुझे सोने की कैसी हसरतें हैं। नींद, नींद, ऐसी नींद जो अब तक ख़त्म न हो, जिसमें कोई ख्वाब बार ना पाए, जिसमें ख्वाब का एहसास भी फरामोश हो जाए।
मुझे दफन करने के लिए ताबूत उन छह तख्तों का बनाना जो मैंने गाँव के बूढ़े शाह बलूत की लकड़ी से काटे थे। उस शाह बलूत के साय में मैं अपने बचपन में खेला करता था। ये वो ज़माना था जब मैंने ख्वाब देखना शुरू किया था। तब मुझे अबदी ज़िंदगी पर यकीन था, या शायद मुझे अब यूँ मालूम होता है जैसे उन दिनों मुझे यकीन था, क्योंकि एक बच्चे के लिए और एक कौम के लिए भी यकीन रखना ख्वाब देखने के ही बराबर होता है। कुछ देर के लिए उन पर गुनूदगी तारी हो गई। आँख खुली तो फिर कहना शुरू किया, तुम्हें याद है जब हम सब पूरा गाँव मिलकर एक साथ चर्च में तिलावत करते थे तो इख्तिताम पर मैं खामोश हो जाया करता था। जब बनी इसराइल की दश्त सहरा में दरमानदगी और उफ्तादगी का ज़माना ख़त्म होने आया तो परवरदिगार ने हारून और मूसा से कहा कि चूँकि उन्होंने अपने परवरदिगार के हुक्म से सरताबी की, इसलिए जब उनकी कौम अर्ज़ मऊदा यानी प्रॉमिस लैंड में दाखिल होगी तो वो उसकी क़यादत नहीं कर रहे होंगे। और परवरदिगार ने हारून और मूसा को हुर पहाड़ पर जाने का हुक्म दिया, जहाँ पहुंचकर मूसा ने हारून के कपड़े उतार दिए और हारून की मौत हुई। और तब वहाँ से मूसा मवाबी के मैदानों से कोहे नीबू की चोटी पर पहुँचे और वहाँ से परवरदिगार ने उन्हें उस सरजमीन का नज़ारा कराया जिसका बनी इसराइल से वादा किया गया था। और मूसा से फरमाया, अब तुम इधर नहीं जा सकोगे। और मूसा का इंतकाल वहाँ पर हुआ और किसी इंसान को उनकी कब्र का निशान तक न मिला और उन्होंने योशा को अपना जानशीन छोड़ा। तुम लेजारो मेरे योशा हो और अगर तुम सूरज की रफ्तार को रोक सको तो रोक दो और तरक्की की परवाह मत करो। मूसा की तरह मैंने खुदा का चेहरा हमारी ज़िंदगियों का सबसे अजीम ख्वाब देखा है। और तुम जानते हो बाइबल में लिखा है कि जिसने खुदा का चेहरा देखा, जिसने ख्वाब के चेहरे की वो आँखें देखी जिनसे खुदा देखता है, उसकी मौत यकीनी और अबदी है। लिहाजा हमारे लोगों को कम अज़ कम उनकी ज़िंदगी में खुदा का चेहरा ना देखने दो, क्योंकि जब वो मर जाएँ तो फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इसके बाद वो कुछ भी नहीं देख सकेंगे। मुक़द्दस फादर मुक़द्दस फादर, मैंने गुलूगीर लहजे में कहा, तुम एंजलिना दुआ करो, दुआ करती रहो कि सारे गुनाहगार अपनी मौत तक ये ख्वाब देखते रहें कि उन्हें मौत के बाद दोबारा ज़िंदा किया जाएगा और फिर उन्हें अबदी ज़िंदगी अता होगी। मैं इंतज़ार में थी, वो इख्तितामन कहेंगे और किसे मालूम, लेकिन उन पर दोबारा गुनूदगी का दौरा पड़ा और जब फिर होश आया तो उन्होंने कहा, मेरा आखिरी लम्हा आ पहुँचा है, मुझे कुर्सी पर उठाकर चर्च ले चलो ताकि मैं अपने लोगों से जो मेरी राह देख रहे हैं रुखसत ले लूँ। हमने कांधों पर उनकी आराम कुर्सी उठा ली और कुर्बान गाह के ऐन नीचे ले जाकर रख दी। उनके हाथ में एक सलीब थी। भाई और मैं उनके पास खड़े हो गए, लेकिन पागल बिलासिलो उनसे हमसे सबसे ज़्यादा करीब खड़ा था।
बिलासलो ने उनका हाथ उठाकर बोसा देना चाहा और जब पास खड़े हुए लोगों ने जल्दी से उसे रोकने की कोशिश की तो डॉन मैनुअल बिगड़ गए। इसे मेरे पास आने दो, उन्होंने कहा। आओ बिलासलो, मुझे अपना हाथ दो। दीवाने की आंखों में खुशी से आंसू आ गए और तब डॉन मैनुअल ने कहा, मुझे सिर्फ चंद एक बातें कहनी है क्योंकि मेरी ताकत जवाब दे रही है और कहने के लिए मेरे पास कुछ भी बाकी नहीं रहा है। अमन और सुकून के साथ जियो और उम्मीद रखो कि हम सब दोबारा एक दूसरे को देखेंगे। लियोकरना में वहाँ ऊपर उन तारों के दरमियान जो रात के वक्त कोहसार को अपनी आगोश में लिए हुए खाबीदा झील की सतह पर झलकते हैं। मुक़द्दस मरियम से, हमारे आका से दुआ करते रहो। नेक बनो, बस यही तुम्हारे लिए काफ़ी है। मेरी उन तमाम गलतियों को माफ़ कर दो जो मुझसे गैर इरादी तौर पर या नादानिस्ता सरजद हुई हैं। औरतें, बच्चे और मर्द नमदीदा उनके करीब आए और वो हर एक को अपने हाथ में पकड़ी हुई सलीब से छूते रहे। फिर मुनाजात शुरू की गई। डॉन मैनुअल बिलासलो का हाथ थामे हुए खामोशी से सुनते रहे। दुआ की आवाज़ लोरी का काम कर रही थी। आसमान की तरह ज़मीन पर भी तेरी मर्जी पूरी होगी। फिर मुक़द्दस मरियम, अब और मरने के वक्त हम गुनाहगारों के लिए दुआ कर। और उसके बाद आंसू की वादी में रोते और फरियाद करते हुए सबसे आखिर में जब इस आयत पर पहुंचे, जिस्मों को दोबारा जिंदा किया जाएगा और अबदी ज़िंदगी बख्शी जाएगी, तो लोगों ने जान लिया कि उनके सेंट ने अपनी जान जाने आफरी के सुपुर्द कर दी थी। उनकी आंखें बंद करने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि मरने से पहले उन्होंने खुद ही आंखें बंद कर ली थी। जब हमने पागल बिलासलो को जगाने की कोशिश की तो पता चला कि वो भी अबदी नींद सो चुका है। उस दिन गांव में दो जनाजे उठे। सारा गांव सेंट के मकान पर टूट पड़ा। हर एक की ख्वाहिश थी कि मकान से कोई ना कोई चीज़ उस मुक़द्दस शहीद की यादगार के तौर पर तबर्रुकन ले जाए। उनकी पोशाक के टुकड़े आपस में बांट लिए गए। मेरे भाई ने उनकी दुआओं की किताब उठा ली। किताब में सफ़ात के दरमियान एक मुरझाया हुआ फूल था जो एक कागज़ के साथ लगा हुआ था। कागज़ पर सलीब बनी हुई थी और कोई तारीख दर्ज थी। गांव में किसी को इस बात का यकीन नहीं आ रहा था। लोग अब भी उन्हें झील के किनारे से चहलकदमी के बाद आते हुए देखने के मुंतज़िर रहते थे। हर एक के कानों में उनकी आवाज़ ताज़ा थी। उनकी कब्र मरजा खलायक बनती जा रही थी। मरीज़ों का हुजूम उनकी कब्र पर इस्तादा सलीब को छूने के लिए आता जो डॉन मैनुअल ने बलूत की लकड़ी से खुद बनाई थी। उनकी मौत का यकीन करना मेरे और लेज़ारू के लिए सबसे ज़्यादा दुश्वार हो गया था। लेज़ारू ने डॉन मैनुअल की सारी बातों को जमा करना और उन्हें सफ़ाई किरतास पर मुंतकिल करना शुरू कर दिया। लेज़ारू की इन्हीं तहरीरात की मदद से मैंने अपनी यह दस्तावेज़ मुरतब की है। उन्होंने मुझे नया जन्म दिया है, लेज़ारू मुझसे कहता। मैं असली लेज़ारू हूँ जिसे मौत के बाद जलाया गया था। उन्होंने मुझे यकीन की दौलत दी है। यकीन? मैंने कता कलाम करते हुए पूछा। हाँ, ज़िंदगी की ढारस में, ज़िंदगी की मुसर्रत में यकीन, उन्होंने मुझे तरक्की के जुनून से निजात दिलाई। एंजेलिना, दो किस्म के लोग ख़तरनाक होते हैं। एक वो जो दूसरी ज़िंदगी और हयात बादुल ममात पर यकीन रखते हैं और इस यकीन की बदौलत अपने पैरुओं को अजाब में मुब्तला कर देते हैं कि वो दूसरी दुनिया की अबदी ज़िंदगी की खातिर इस दुनिया की ज़िंदगी को आर्जी और हकीर समझ कर ठुकरा दें और इसकी मुसर्रतों से महरूम रहें। दूसरे लोग वो हैं जो सिर्फ इसी दुनिया को हकीकत असली समझ कर, शायद तुम्हारी तरह के लोग, मैंने बीच में लुकमा दिया। हाँ, मेरी और डॉन मैनुअल की तरह के लोग, लेकिन इस फ़र्क के साथ कि ये लोग ऐसी दुनिया के कायल होते हुए भी किसी मुस्तकबिल के मुआशरे की तरफ लौ लगाए रहते हैं और उनकी पूरी कोशिश ये होती है कि अबदी ज़िंदगी और हयात बादल ममात पर एतक़ाद अपने मुतक़िदीन को जो सुकून और तमानियत देता है उससे लोगों को महरूम रखें। लिहाजा लिहाजा उन लोगों को जीने के लिए एक फ़रेब का सहारा देना चाहिए, लेज़ारो ने कहा। डॉन मैनुअल की जगह जो दूसरा प्रीस्ट रूहों का मुआलिज बनकर आया था, वो अपने पेशराव की मकबूलियत और असरात से इतना मरूब हुआ कि उसने अपने आप को मेरे और लेज़ारो के सुपुर्द कर दिया कि हम उसकी रहनुमाई करें। वो हर बात में डॉन मैनुअल का इत्तिबा करना चाहता था। लेज़ारो उससे कहता, दीनी उलूम के नज़रियाती पेचो खम में मत फंसो, बस मज़हब से काम रखो। मुझे यह सुनकर हंसी आई। क्या ये भी एक तरह का नज़रियाती पेचो खम नहीं था? इसके बाद से मुझे लेज़ारो के बारे में फ़िक्र होने लगी। डॉन मैनुअल की मौत के बाद से उसका बमुश्किल जिंदों में शुमार हो सकता था। वो बिला नागा उनकी कब्र पर जाता, घंटों बैठा झील को तकते रहता। दायमी सुकून का तसव्वुर उसके लिए एक गुमगश्ता वतन की अफसुर्दा यादों में ढल गया था। झील को इतना ज़्यादा मत तकते रहो, मैंने एक बार उसे समझाया। डरो मत बहन, ये कोई और झील, कोई और पहाड़ है जो मुझे बुला रहा है। मैं इसके बगैर नहीं जी सकता। और तुम जीने का सुकून, जीने की तमानियत की जो बातें करते थे, वो क्या हुई? वो दूसरे गुनाहगारों के लिए हैं, हम लोगों के लिए नहीं, जिन्होंने खुदा का चेहरा देखा है, जिन्होंने उसकी आंखों से ज़िंदगी को देखा है। तो क्या तुम डॉन मैनुअल को देखने के लिए जाने की तैयारी कर रहे हो? मैंने पूछा। नहीं नहीं, देखो एंजेलिना, यहाँ इस मकान में हमारे अलावा कोई तीसरा आदमी नहीं है। मैं तुम्हें सच्ची बात बता रहा हूँ। यह सच्चाई कड़वी है, समुंदर की तरह कड़वी, जिसमें इस झील का मीठा पानी जा मिलता है। मैं इसे तुम्हारे सामने आश्कार कर रहा हूँ, लेकिन तुम इस सच्चाई के खिलाफ अपने आप को मुदाफ़ियती साजो सामान से मुसल्ला रखती हो। नहीं लेज़ारो, ये सच्ची बात नहीं है। मेरे लिए यही सच्चाई है, लेज़ारो ने कहा। तुम्हारे लिए और हाँ, उनके लिए भी, डॉन मैनुअल के लिए भी यही सच्चाई थी। लेकिन अब नहीं लेज़ारो, अब नहीं, अब किसी और चीज़ पर यकीन रखो, किसी और। देखो एंजेला, डॉन मैनुअल मुझसे हमेशा कहा करते थे, कई एक बातें ऐसी होती हैं जिन्हें दिल में तस्लीम करते हुए भी इंसान को दूसरों से छुपाना चाहिए। एक बार वो ये कह रहे थे तो मैंने उनसे कहा, वो ये बात मुझसे नहीं बल्कि दरअसल अपने आप से कहते हैं।
आखिरकार उन्होंने इसका एतराफ़ कर लिया। उन्हें यकीन वासिक था कि कई एक औलिया को अपनी मौत के वक्त दूसरी दुनिया की ज़िंदगी पर ईमान नहीं था। क्या ये मुमकिन है? मैंने पूछा। यकीनन मुमकिन है मेरी बहन, लेकिन तुम इसका ख्याल रखो कि ये बात इस गाँव के किसी फ़र्द के कानों तक ना पहुँचे। तुम किसी के कानों तक पहुँचने की बात करते हो, और मैं समझती हूँ अगर कभी किसी दीवानगी के आलम में मैं इन लोगों को ये बात समझाने की भी कोशिश करूँ तो ये लोग समझ नहीं सकेंगे। लोग अल्फाज को नहीं समझते। इन लोगों ने जो कुछ समझा है वो तुम्हारे अमल के ज़रिए समझा है। ऐसी बातें इनको समझाना एक आठ साल बच्चे को लातीनी ज़बान में इकोइनास की किताब पढ़ाना है। तुम ठीक कहती हो, लिजारो ने कहा। और एंजेला, मेरी मौत के बाद तुम मेरे लिए, उनके लिए और सबके लिए दुआ करो। बिल आखिर लिजारो की रुखसत का वक्त भी आ पहुँचा। कोई बीमारी जो उसके मज़बूत जिस्म को अंदर ही अंदर से खोखला कर रही थी, डॉन मैनुअल की मौत के साथ उसकी शिद्दत और रफ्तार में दफतन इजाफा हो गया। मुझे मौत की उतनी परवाह नहीं जितना इस बात का अफसोस है कि मेरे साथ डॉन मैनुअल की रूह का एक और हिस्सा भी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन वो तुम में ज़िंदा रहेगा। उस दिन तक जब हम सब जो मर चुके हैं मुकम्मल तौर पर मर जाएँगे। लिजारू आलम नज़ा में था। गाँव के लोग हसब दस्तूर उसे देखने आए। लिजारू ने उनसे कुछ नहीं कहा। कहने के लिए बाकी भी क्या रह गया था। जो कहना था वो सब कुछ कहा जा चुका था। जो दो ल्योकरनाओं को मुंसलिक करती थी गुम हो गई। एक ल्योकरना जो झील की तह में दफन था और दूसरा जो झील की सतह पर मुनकिस था। लिजारू हम में से एक और आदमी था जिसे ज़िंदगी के मरज़ ने मारा। वो हमारे वलियों में से एक और वली था अपने तौर पर। अब मैं अकेली और तन्हा रह गई थी, लेकिन अपने गाँव में और अपने लोगों में थी। और जब मैं सेंट मैनुअल को, जो मेरे रूहानी बाप थे, और लेजारू को, जो न सिर्फ खून के रिश्ते से बल्कि रूहानी एतबार से भी मेरा भाई था, खो चुकी हूँ, तो इस वक्त मुझे एहसास होता है कि मैं बूढ़ी हो रही हूँ और कितनी सूरत से। लेकिन क्या मैंने उन्हें खो दिया है? क्या मैं बूढ़ी हो रही हूँ? क्या मैं मौत की तरफ बढ़ रही हूँ? आदमी को ज़िंदा रहना है और उन्होंने मुझे जीना सिखाया। उन्होंने हम सबको जीना सिखाया। ज़िंदगी को महसूस करना, ज़िंदगी की मानवीयत को महसूस करना, गाँव के पहाड़, झील और गाँव के लोगों की रूह में अपने आप को ज़म करके, अपने आप को उनमें खोकर उनमें ज़िंदा रहना सिखाया। उन्होंने अपनी ज़िंदगी से मुझे गाँव के दूसरे लोगों की ज़िंदगी में अपनी ज़िंदगी को गुम करना सिखाया और मेरे लिए घंटे, दिन, महीने और साल झील के बहते हुए पानी की तरह सुबकरौ बन गए और मैंने महसूस किया मेरी ज़िंदगी हमेशा यूँ ही रहेगी।
ज़वाल उम्र का देवे सुबुक पा मेरे सामने नहीं था। अब मैं अपनी ज़ात की तंगनाई में महसूर नहीं थी। मैं अपने लोगों में ज़िंदा थी और वो मुझमें ज़िंदा थे। मैं वही बात कहने की कोशिश करती जो वो लोग बग़ैर कोशिश के कह देते थे। उन लोगों से मेरा कुर्ब मुझे उनका जुज़्व बना देता था और मैं अपने आप को भूल जाती थी। इसके बरक्स मैड्रिड में, जहाँ मैं लिजारू के साथ बाज़ औक़ात जाया करती थी, मेरा कोई जानने वाला नहीं था। और इतने सारे लोगों की मौजूदगी जिनसे मैं नाआशना थी, मुझमें एक उजाड़ और भयानक तन्हाई का एहसास पैदा कर देती थी। आज इन यादों को अपने तजर्बात के ज़ाती एतराफ़ को सुपुर्द कलम करते हुए मुझे यकीन है कि डॉन मैनुअल शहीद मेरे सेंट मैनुअल और मेरे भाई लिजारू को जान देते वक्त दूसरी ज़िंदगी पर यकीन नहीं था। यह अकीदा जो हमारी ज़िंदगी की सबसे ज़्यादा मुतासर कुन ताकत है, इस पर एतक़ाद रखे बग़ैर उन्होंने अपनी मायूसी में जिस सब्र इस्तकामत के साथ जो बाअमल ज़िंदगी गुजारी, वो भी एक तरह से एतक़ाद ही था। उन्होंने अपनी बेयकीनी में भी बड़ी पुरयकीन ज़िंदगी गुजारी थी। मुझे बार बार एक सवाल परेशान करता रहता है कि डॉन मैनुअल ने मेरे भाई को चर्च में शामिल करने के लिए आखिर क्यों फरेब से काम नहीं लिया? अगर वो अकीदे से महरूम रहकर गाँव वालों के सामने अपने आप को बाक़ीदा ज़ाहिर कर सकते थे तो फिर उन्होंने लिजारू के सामने ऐसा क्यों नहीं किया? मेरे ख्याल में इसकी वजह यह है कि वो जानते थे लिजारू को वो ये धोखा नहीं दे सकते। उन्हें मालूम था लिजारू के साथ ये फरेब चल नहीं सकेगा। वो उसे सिर्फ सच्चाई के ज़रिए, अपनी सच्चाई के ज़रिए कायल कर सकते थे। उनकी कोशिश ला हासिल होती अगर वो लिजारू के सामने भी वही मज़ाहिया या अलमिया खेल दोहराते जो उन्होंने गाँव वालों की निजात के लिए खेला था। इस तरह उन्होंने लिजारू को अपने मुक़द्दस धोखे के लिए जीत लिया था। मौत की सच्चाई के ज़रिए उन्होंने लिजारू को ज़िंदगी की मानवीयत का कायल बनाया। इसी तरह उन्होंने मुझे भी जीता, एंजेलिना कैरबेलिनो को, जिसने किसी जी नफस को उनके इस मुक़द्दस खेल के राज से वाकिफ़ होने नहीं दिया। ज़ाती तौर पर मैंने हमेशा यही यकीन रखा है कि खुदावंद खुदा ने अपनी किसी नाकाबिल फ़हम और मुक़द्दस मसलहत की बिना पर डॉन मैनुअल के दिल में ये यकीन पैदा कर दिया था कि उन्हें दूसरी ज़िंदगी पर एतक़ाद नहीं था और मुमकिन है आखिरी सांस के वक्त उनकी आंखों से पर्दा हटा दिया गया हो। और मैं, क्या मैं यकीन रखती हूँ कि इस ज़िंदगी के बाद एक और ज़िंदगी भी है? आज जब मैं अपनी माँ के कदीम मकान में बैठी हुई ये सतरें लिख रही हूँ, मैं अपने पीछे पूरे पचास बरस छोड़ आई हूँ। इन गुजरे हुए बरसों की रुपहली गर्द उड़ उड़कर मेरी यादों पर, मेरे बालों पर जो सफ़ेद हो रहे हैं, जम गई है। बाहर बर्फ़बारी हो रही है, बर्फ़ झील पर और पहाड़ पर गिर रही है, मेरी यादों पर गिर रही है। मेरा बाप जो मेरे लिए अजनबी है, मेरी माँ, मेरा भाई लेजारू, मेरा गांव, मेरे सेंट मैनुअल और बेचारा बिलासेलो, मेरा सेंट बिलासेलो, इन सब की यादों पर बर्फ़ गिर रही है। इस बर्फ़ से नाहमवारी दूर होती है और साए मिटते हैं, क्योंकि बर्फ़ रात में भी उजाला देती है।
मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि सच क्या है और झूठ क्या। मुझे नहीं मालूम मैंने जो कुछ हकीकत में देखा, वो ख्वाब था या जो कुछ ख्वाब की तरह देखा और सोचा वो हकीकत थी। मुझे नहीं मालूम सच्चाई कहाँ थी, उसमें जो मैं जानती थी या उसमें जो मेरा एतक़ाद था। मुझे ये भी नहीं मालूम कि मैं क्यों इस बर्फ़ की तरह सफ़ेद कागज़ पर अपने ज़मीर को हरूफ व अल्फाज में पेश कर रही हूँ, जो इस कागज़ पर मुंतकिल होकर मुझे खाली छोड़ जाएगा। और अब मुझे इस ज़मीर को अपने पास रख कर करना भी क्या है? क्या मैं कुछ जानती हूँ? क्या मैं किसी शय पर ईमान रखती हूँ? क्या मैं जो कुछ कलम बंद कर रही हूँ वो वाकई वकू पजीर हुआ था? और क्या इसी तरह वकू पजीर हुआ था जिस तरह मैंने बयान किया है? क्या इसकी हकीकत ख्वाब में देखे हुए ख्वाब से ज़्यादा है? क्या यह हो सकता है कि इस भरे गांव में मैं ही एक वाहिद हस्ती हूँ जिस पर ऐसे ख्यालात की यलगार हुई हो जो किसी दूसरे को छूकर भी नहीं गुजरे? और ये लोग जो मेरे आसपास रहते हैं, क्या ये ईमान रखते हैं? ईमान क्या है? कम अज़ कम ये जी तो रहे हैं। अब इनका ईमान Saint Manuel Bueno शहीद पर है, जो खुद अबदी ज़िंदगी की उम्मीद के बगैर जी कर इन लोगों को अबदी ज़िंदगी की उम्मीद में छोड़ गए। सुना जा रहा है कि लाड पादरी, जिन्होंने डॉन मैनुअल को कलीसा के औलिया में शामिल करने की मुहिम का आगाज़ किया था, अब सेंट मैनुअल की सवानह हयात लिखना चाहते हैं, जो एक मुकम्मल वली की मिसाली ज़िंदगी का नमूना पेश करने वाली किताब होगी। इस सिलसिले में उन्होंने मुझसे कई बातें पूछी। मैंने उन्हें तमाम मालूमात बहम पहुँचाई, सिवाय इस अलमनाक राज के जो डॉन मैनुअल और मेरे भाई की अमानत है। और अजीब बात है, उन्हें इस बात का कोई गुमान तक नहीं गुजरा। खुदा करे जो कुछ मैं इस याददाश्त में लिख रही हूँ वो कभी उनके इल्म में ना आए। मुझे इस ज़मीन के हाकिमों से, तमाम दुनियावी हाकिमों से, चाहे वो चर्च के ही क्यों ना हो, डर लगता है। लेकिन बहरहाल मैं इस नविश्त को यहाँ छोड़े जा रही हूँ। अब इसका जो मुकद्दर होना है होता रहे। एंजेलिना कैरबिलिनो की ये याददाश्त मेरे हाथ किस तरह लगी, इसे मैं पर्दा राज में रखना चाहता हूँ। मैंने इसे उसी शक्ल में पेश कर दिया है जिस शक्ल में ये मुझे मिली थी। ज़्यादा से ज़्यादा मैंने दो एक जगह कुछ लफ्ज़ी तरमीम तबद्दुल किया है। आपको शायद महसूस हो कि इस दास्तान की कई एक बातें मेरी तसानीफ़ के मवाद से मुमासलत रखती हैं, लेकिन इससे इस दास्तान के असली और तबाज़ाद होने पर शक नहीं करना चाहिए। एंजेलिना कैरबिलिनो ने अपने रूहानी बाप और मुर्शिद के बारे में जो कुछ लिखा है, इस पर मुझे शिम्मा भर शक नहीं है। इसकी वाक़ियत और सच्चाई का मुझे जितना यकीन है, उतना सेंट को अपनी बेयकीनी पर भी नहीं रहा होगा। मेरे लिए सेंट मैनुअल की यह दास्तान मेरे अपने वजूद से कहीं ज़्यादा हकीकी है।
इस इख्तितामिया की आखिरी सतरें लिखने से पहले मैं ईसा मसीह के एक फरामोश करदा हवारी सेंट जूडास नाम पर मत जाइए के मकतूब की नवी आयत की तरफ आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ। इस आयत में बताया गया है कि सेंट मीकाइल ने, जो फरिश्ता आला और पैगाम्बर खुदा हैं, इबलीस यहाँ जिसके मानी है एहतसाब करने और इल्ज़ाम देने वाला, को मूसा की लाश दोज़ख में ले जाने से रोका और कहा, खुदा वंदे खुदा तुम्हें फिटकारता है। ये आयत मैंने नकल कर दी है और जो समझने वाले हैं वो इसका मतलब समझ लेंगे। एंजेलिना कैरबिलिनो ने इस नविश्ते में अपनी तरफ से जो कुछ कहा है, जो नागज़ीर था, मैं चाहता हूँ उसके बारे में दो एक बातें कहूँ। एंजेलिना ने सवाल किया है कि अगर सेंट मैनुअल और लेज़ारो अपने एतक़ाद की नौइयत ज़ाहिर कर देते तो क्या गांव वाले उन्हें समझ पाते? मेरा अपना ख्याल है गांव वाले पहले तो उनकी बात का यकीन न करते, वो उनके अमाल व अफ़ाल में यकीन रखते, उनकी बातों में नहीं, क्योंकि अमल को साबित करने के लिए अल्फाज की ज़रूरत नहीं होती। अमल अपनी जगह ख़ुद ज़ाहिर व साबित होता है और लियो करना जैसे एक गांव में आदमी का अमल ही उसका वाहिद एतराफ़ होता है। लोगों को ज़्यादा ख़बर नहीं होती कि एतक़ाद और ईमान क्या चीज़ें हैं और उन्हें इसकी ज़्यादा परवाह भी नहीं होती। मुझे पूरा एहसास है कि इस दास्तान में जो एक नावल के तर्ज पर कही गई है, अगर आपको लफ्ज़ नावल पर एतराज़ न हो तो मैं नावल को सही मानों में सच्ची और मोतबर तरीन तारीख़ समझता हूँ। यही वजह है जब बाइबल को नावल कहने पर लोग खफा होते हैं तो मैं उनकी खफगी का राज समझ नहीं सकता। हालांकि बाइबल को नावल कहना दरअसल बाइबल को महज वाक़यात की तारीख़ वार रिपोर्ट से बुलंद और मुमताज़ करना है, तब्दीली और रफ्तार का गुज़र नहीं है। इसकी वजह शायद यह है कि झीलों और पहाड़ों की तरह उम्मीद और मायूसी की हुदूद से आगे साबित कदमी से कायम रहने वाली सादा और बरगज़ीदा रूहों की तरह हर चीज़ कायम व दायम है और ये रूहें पहाड़ों और झीलों का हिस्सा होकर तारीख़ से बाहर एक समावी नावल में पनाह गज़ीन हो जाती हैं। Unamuno, नवंबर 1930, सिलामानका।